Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो से एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, class 8 Civics का चैप्टर। चैप्टर है law and social justice. Interesting chapter होने वाला है। अब आप कहेंगे सर आप हर चैप्टर में यही कहते हैं इंटरेस्टिंग होने वाला है। जी हाँ, देखिए हर चैप्टर को अगर इंटरेस्ट से पढ़ोगे तो इंटरेस्टिंग हो ही जाएगा ना। अब ये जो चैप्टर है आपके Civics का लास्ट चैप्टर है। लास्ट चैप्टर इसको कंक्लूजन के फॉर्म में भी देखना, Civics आपकी कंप्लीट हो जाएगी class 8 की यहाँ पे। और उसी के साथ साथ में इस चैप्टर से एक बेसिक एसेंस लेके जाना। Civics को हम अधिकतर किस चीज से जोड़ते हैं? पॉलिटिक्स से जोड़ते हैं, पॉलिटिक्स से जोड़ते हैं, लॉ से जोड़ते हैं, ठीक है। आगे जाके जैसे आप देखोगे तो ये पॉलिटिकल साइंस हो जाएगा आपका, उसमें लॉज भी आ जाएंगे, उसमें पॉलिटिक्स भी आ जाएगी, सारी चीजें आने वाली है। तो ये चैप्टर कुछ उसी बारे में है, law and social justice. Law मतलब क्या होता है? कानून, और सोशल जस्टिस मतलब होता है सामाजिक न्याय, ठीक है। अब बोलोगे हिंदी में बताया आपने, हिंदी में बताया, एक्सप्लेन भी करते। देखो क्या होता है, लॉ का मतलब ये है कि आप देखते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन है, कॉन्स्टिट्यूशन में सारे आ, मतलब written set of rules and regulation, वो लॉ हो गए। और अगली चीज क्या है, वो लॉज कितने इफेक्टिव हैं कि समाज में लोगों को न्याय मिल पा रहा है, सोशल जस्टिस हो पा रहा है, वो होता है सोशल जस्टिस। दोनों को आपस में रिलेट करेंगे, बहुत सारी नई नई चीजें पढ़ेंगे, अलग डायमेंशंस आपको देखने को मिलेंगे। कॉम्पैक्ट चैप्टर है, बड़ा मजेदार चैप्टर है, ठीक है। अब देखिए क्या है, तो आ, ये सबसे पहले सवाल यही आता है आपके मन में कि आपको लॉ भी समझ में आ गया, सोशल जस्टिस भी समझ में आ गया। अब सवाल ये आता है कि what is the need of law and social justice, क्या जरूरत क्या होती है लॉ और सोशल जस्टिस की, ठीक है। With reference to the story of a shirt जो आपने क्लास सेवंथ में पढ़ी थी, आप बोलोगे कि क्लास एट्थ का तो याद रहता नहीं है, क्लास सेवंथ का याद कहां से रहेगा। चलो बताते हैं। जैसे आपने क्लास सेवंथ में पढ़ा था कि किस तरह से मार्केट ऑपरेट करता है, तो स्टोरी ऑफ शर्ट जो आपका एक चैप्टर था क्लास सेवंथ Civics में, उसमें आपने देखा था कि पूरा शर्ट जो एक मैन्युफैक्चर होता है तो उसकी पूरी प्रोसेस क्या रहती है, प्रोसेस कहां से, प्रोड्यूसर ऑफ कॉटन, जो खेत में आ, मतलब ये अंकल जी ने जो खेत में कॉटन लगाई है ना, तो इस कॉटन से लगा के ये वाले अंकल जो शर्ट खरीद रहे हैं, ठीक है, यहां तक की पूरी प्रोसेस रहती है। उसमें क्या होता है, number of people are involve in this cycle. तो ये पूरा एक साइकिल बन गया, मतलब उस कॉटन से शर्ट बनने तक। तो यहाँ पे फार्मर्स रहेंगे, वीवर्स रहेंगे, वर्कर्स रहेंगे, बायर्स रहेंगे, सारे लोग। किसी ने कॉटन से धागा बनाया, किसी ने धागे से कपड़ा बनाया, किसी ने कपड़े से शर्ट बनाया, किसी ने कलर करी और खरीदा किसी ने, ठीक है, पैसे उसको उसके पापा ने मम्मी ने दिए। तो इस तरह से एक पूरा साइकिल बन गया। अब ये जो पूरा साइकिल बना है, ठीक है, तो इस साइकिल को इस चैप्टर से जोड़ो। अब आप बोलोगे कैसे, वो मैं समझाता हूं। देखो तो ये मैंने आपको जो भी बताया तो ये बताया कि मार्केट कैसे ऑपरेट कर रहा है। अब हमारा चैप्टर क्या है, लॉज एंड सोशल जस्टिस। अब मार्केट का एक प्रिंसिपल होता है, क्या होता है, मार्केट में भी जंगल की तरह होती है सारी चीजें, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट। जंगल में क्या है, हिरण तेज दौड़ेगा तो शेर से बच जाएगा, शेर अगर हिरण से तेज नहीं दौड़ेगा तो वो भूखा मर जाएगा, ठीक है। तो यहां पे क्या है कि सर्वाइव करना है तो आपको मजबूत रहना होगा, क्लियर। अब क्या होता है, लेकिन हर इंसान मजबूत नहीं होता है, डिफरेंस यहां आ जाता है। तो मार्केट में भी वही चीज है कि हर आदमी क्या सोचता है, एक्सप्लॉइट करने की सोचता है कि जो कमजोर है उसको क्या कर दिया जाए, कमजोर को एक्सप्लॉइट कर लिया जाए, ठीक है। तो at times market everywhere tends to be exploitative of people.
समझना इस चीज को, हर आदमी अपना प्रॉफिट सोच के अगर काम करने लगेगा तो मार्केट क्या हो जाएगा, एक्सप्लॉइटेटिव हो जाएगा, ठीक है। बड़े आ, कह सकते हैं कि बड़े प्रोड्यूसर्स जो हैं तो कंज्यूमर्स को क्या करेंगे, कंज्यूमर से ज्यादा चार्ज करने लग जाएंगे, सारी चीजें होने लगेगी। इस केस में क्या हो रहा है, इस केस में अगर मतलब ऐसी मोनोपोली अगर छोड़ दोगे आप कि जंगल राज है भैया, जिसमें जितनी ताकत है उतनी ताकत से जिए, तो फिर क्या होगा, बहुत क्योस क्रिएट हो जाएंगे कि बड़ी मछली छोटी मछली को खा जाएगी, अब जो बड़ी कहला रही है उसको कोई और बड़ी खा जाएगा। तो इस तरह से क्या होता चला जाएगा कि पावरफुल पीपल ही सर्वाइव कर पाएंगे। लेकिन ऐसा तो नहीं है, ठीक है, कोई अगर कमजोर है, वीक है, तो गवर्नमेंट क्यों बनाई गई है, ताकि वो वीक को भी अपलिफ्ट करे, ठीक है, उसको आ, मतलब एक तरह से क्या दे, सेफगार्ड्स प्रोवाइड करे। वही चीज यहां पे बताई गई है। तो therefore to protect people from such exploitative conditions, ठीक है, सच एक्सप्लॉइटेटिव सिचुएशन, ठीक है, यहां पे सिचुएशन लगा देना, laws and social justice is required. Clear है? तो ये चैप्टर का एसेंस है। अब आप बोलोगे कितनी दूर से घुमा के लाए, शॉर्टकट ले लेते हैं, लेकिन समझना जरूरी था। तो मार्केट जब काम करता है तो मार्केट में दिक्कतें हो सकती है, और इन दिक्कतों का सामना अगर करना है तो इन दिक्कतों के सामने करने के लिए क्या है कि आदमी खुद नहीं कर सकता, वहां पे आपको सपोर्ट चाहिए रहेगा गवर्नमेंट का। अब गवर्नमेंट ऐसा थोड़ी ना आपके अंगरक्षक बन के चलेगी, चलो सेनापति तुम्हारे पीछे पीछे जहां भी चलना है। तो गवर्नमेंट आपको कैसे सपोर्ट दे सकती है? गवर्नमेंट आपको सपोर्ट देगी by the help of laws and social justice, ठीक है, लॉ बनाएगी, कानून बनाएगी, ठीक है, उन कानून के हिसाब से न्याय मिलेगा लोगों को, ठीक है, चीजें व्यवस्थित चलेगी, आप किसी भी तरह से किसी को एक्सप्लॉइट नहीं कर सकते हो। आप हो पावरफुल, अपने घर में बैठो पावरफुल, ठीक है, ये थ्योरी है, प्रैक्टिकलिटी आप सभी लोग जानते हैं, लेकिन ये कंसेप्ट है चैप्टर का जो मैंने आपको समझाने की कोशिश करी है। क्लियर है? तो जैसे आपको पता है कि ये बेसिक इंट्रोडक्शन वीडियो है, बेसिक इंट्रोडक्शन वीडियो में मैं आपको थीम बताता हूं कि हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं चैप्टर में, चैप्टर है किस बारे में, चैप्टर किस बारे में वो समझा दिया, आया समझ में। अब देखो चैप्टर में टॉपिक्स क्या-क्या है। तो laws and social justice and issues related to it, तो इसमें हम और चीजें पढ़ेंगे अब लॉज और सोशल, लॉ और सोशल जस्टिस के रिगार्डिंग, ठीक है। अगली चीज क्या आएगी, भोपाल गैस ट्रेजेडी। तो ये भोपाल गैस ट्रेजेडी का एग्जांपल मैं आपको दूंगा। भोपाल गैस ट्रेजेडी जब आप पढ़ोगे ना तो ये, ये एक हादसा हुआ भोपाल में, ठीक है। अब भोपाल में हादसा हुआ तो भोपाल से कैसे रिलेट करोगे आप इस हादसे को, मतलब चैप्टर में कहां से आ गया ये? तो हम देखेंगे कि ये एक इंसिडेंट हुआ, ठीक है, इस इंसिडेंट में लॉ और सोशल जस्टिस कैसे काम करना चाहिए थे, कैसे काम किया, क्या कमी रह गई, क्या सही हुआ, क्या गलत हुआ, सारी चीजें डिस्कस करेंगे। फाइन। फिर क्या है, what is a worker's worth, what is a worker's worth मतलब एक वर्कर की कीमत क्या होती है, तुम क्या जानो राजा बाबू, ठीक है। तो उस तरह से क्या है, एक वर्कर की कीमत समझेंगे। इसमें हम देखेंगे वर्कर्स जो है तो एक्सप्लॉइटेटिव पोजीशन में रहता है। हर आदमी क्या करता है, देखो बड़ा बिजनेसमैन छोटे बिजनेसमैन को एक्सप्लॉइट करेगा, छोटा बिजनेसमैन उससे छोटे वाले को, और सबसे छोटा वाला जो है वो वर्कर को एक्सप्लॉइट कर लेगा। लेकिन अब वर्कर किसको करेगा बेचारा, वो तो एक्सप्लॉइट हो गया है ना। तो इस तरह से अल्टीमेट एक्सप्लॉइटेशन जो हो रहा है वर्कर का, वर्कर की वैल्यू क्या है वो समझेंगे हम, ठीक है।
एनफोर्समेंट ऑफ सेफ्टी लॉज, तो ये भोपाल गैस ट्रेजेडी से जोड़ के ही पढ़ेंगे इसे कि सेफ्टी लॉज जो है तो लॉज का एनफोर्समेंट कितना ज्यादा जरूरी है अगर आपको जस्टिस चाहिए, अगर न्याय चाहिए तो। फिर क्या है, new laws to protect the environment, ठीक है। अब देखो क्या है, एक इंसान है तो चलो वो कोर्ट में चले जाएगा, लेकिन इन्वायरमेंट में आप देख रहे हैं हवा है, पेड़ है, पौधे हैं, पक्षी है, जानवर है, ये बेचारे कहां जाएंगे, ठीक है। तो इनके बारे में भी हमें सोचना होगा, क्या नए लॉज लाए गए इनके प्रोटेक्शन के लिए, इससे जुड़े हुए जो इश्यूज है वो इस टॉपिक में पढ़ेंगे हम। फिर पढ़ेंगे environment as a public facility, ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। इन्वायरमेंट जो है तो इन्वायरमेंट क्या है, किसी एक इंसान की नहीं है ना, आ, मतलब कोई ऐसा नहीं है ना बोलता है कि पूरी इन्वायरमेंट मैंने खरीद ली। इन्वायरमेंट क्या है, पब्लिकली ओन्ड फैसिलिटी है, ठीक है, और उसे बचाना संभालना जरूरी है बहुत ज्यादा। और इस सेंस में क्या है, ये वाला टॉपिक को यहां से भी जोड़ो कि लॉज जो बनाए, लॉ बनाए गए हैं जो किसके लिए, for the protection of environment, वो क्यों जरूरी है, क्योंकि पब्लिक फैसिलिटी है वो, और कोई एक इंडिविजुअल क्लेम नहीं करता उस पर, और उसका प्रोटेक्शन भी फिर किसका काम होना चाहिए, गवर्नमेंट का, तो गवर्नमेंट उस पर लॉ बनाएगी। क्लियर है। लास्ट में कंक्लूजन देखेंगे, तो अभी पिछले कुछ चैप्टर्स में जैसे जिस तरह से कंक्लूजन देखते आ रहे हैं, तो लास्ट में कंक्लूजन देखेंगे, और सबसे आखिरी जो रहेगा तो एनसीईआरटी सोल्यूशन। क्वेश्चन आपके पास भी है, मेरे पास भी है, लेकिन आंसर नहीं है आपके पास, आंसर मैं दे दूंगा, ठीक है। तो ये पूरी थीम बता दी मैंने आपको, बाउंड्री बता दी कि कहां हमें किस तरह से चैप्टर में क्या-क्या पढ़ना है सारा सब कुछ। आई होप चीजें क्लियर है यहां तक। किसी प्रकार के डाउट हैं तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे law and social justice issues related to it. पिछले वीडियो में मैंने आपको एक बेसिक इंट्रोडक्शन दिया, मैंने समझाया कि चीजें किस तरह से काम करती है और इस चैप्टर में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, ठीक है। अब चैप्टर को और आगे बढ़ाते हुए जो आ-, आगे आपको टॉपिक्स दिए हुए हैं वो सारी चीजें मैं बताता हूं। तो जैसे यहाँ पे अगर हम एक नैरेटिव देखते हैं जो चैप्टर का, चैप्टर में स्टार्टिंग का नैरेटिव है वो क्या बताता है, ठीक है। अ कॉमन मार्केट सिचुएशन अगर देखें तो प्राइवेट कंपनीज होती है, कॉन्ट्रैक्टर्स होते हैं, बिजनेस पर्सन होते हैं, सभी लोग होते हैं मार्केट में। ये लोग मार्केट में क्यों होते हैं? क्योंकि इन्हें पैसा कमाना है, हर इंसान को पैसा कमाना है। तो, अ, private companies, contractors, business persons, ये सभी लोग पैसा कमाना चाहते हैं, wants more and more profit, इन्हें ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट चाहिए रहता है। तो इस सिचुएशन में क्या होता है, in this situation they, they might deny workers their rights and not pay them the wages, ठीक है। तो जो वर्कर्स हैं तो उन वर्कर्स के राइट को वो डिनाई कर सकते हैं, मना कर सकते हैं, ठीक है, उन्हें वेजेस कम दे सकते हैं, तो क्या, या फिर वेजेस दे ही ना। तो इस तरह से क्या होता है, यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है कि मार्केट सिचुएशन क्या होती है, एक्सप्लॉइटेटिव होती है, जो मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था, इसमें और आगे भी पढ़ेंगे हम, रुको। तो मार्केट क्या कर सकता है, एक्सप्लॉइट कर सकता है, ठीक है। और इस कंडीशन में क्या है, only laws can protect them, ठीक है। और इस कंडीशन में अगर लॉज हैं तो लॉज ही उन्हें क्या कर सकते हैं, प्रोटेक्ट कर सकते हैं, बचा सकते हैं। किन्हें, तो इस कंडीशन में लॉज, अगर कानून होंगे तो कानून ही सिर्फ बचा सकता है वर्कर्स को एक्सप्लॉइट होने से, ठीक है। तो जैसे क्या है एग्जांपल गिवन में हम देखते हैं मिनिमम वेजेस एक्ट। ये मिनिमम वेजेस एक्ट एक लॉ आया, ठीक है। इस लॉ के हिसाब से क्या कर दिया गया था, ये तय कर दिया गया है कि भैया इससे कम पैसे नहीं दोगे आप वर्कर्स को, ठीक है। वर्कर्स से काम करवाना तो इतना पैसा तो देना ही होगा आपको। अभी जब मिनिमम वेजेस एक्ट आया तो इससे किसे प्रोटेक्शन मिला, वर्कर्स को मिला प्रोटेक्शन, ठीक है। तो they might deny workers their rights and not pay them wages, ठीक है। तो ये जो सिचुएशन थी, इस सिचुएशन का सोल्यूशन क्या लिखा निकाला हमने कि लॉ बना दो, कानून बना दो, मिनिमम वेजेस एक्ट बनाया तो कहीं ना कहीं एक्सप्लॉइटेशन से बच गए workers. Similarly there are laws that protect the interest of producers and consumers, ठीक है। अब देखो क्या है कि दिखती बात है वर्कर्स ही हमेशा एक्सप्लॉइट नहीं होंगे, हो सकता है कि गवर्नमेंट क्या कर दे, गवर्नमेंट या फिर कोई बड़ा बिजनेसमैन छोटे बिजनेसमैन को एक्सप्लॉइट कर ले। तो हर चीज में क्या है कि प्रोड्यूसर्स और कंज्यूमर्स दोनों को ही खतरा रहता है, कंज्यूमर्स को ज्यादा रहता है मान लिया। तो अब क्या है कि इनके प्रोटेक्शन के लिए क्या है, similarly there are laws that protect the interest of producers and consumers. तो इसी तरह से लॉज हैं तो ही इनके इंटरेस्ट बचे हुए हैं, क्लियर है। तो अब देखो कानून तो बना दिया आपने, अब सवाल एक ये आता है कि आर दी लॉज सफिशिएंट, सिर्फ कानून बना देने से क्या प्रोटेक्शन मिल जाएगा? जैसे कोरोना वायरस है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा कि मास्क खरीद लेने से क्या आप बच जाओगे? नहीं ना, क्या करना होगा उसके लिए, पहन के रखना होगा, वही चीज है यहाँ पे। तो लॉ बना देने से काफी नहीं है, ठीक है, laws just making the laws is not sufficient, ठीक है, कि आप लॉज बना के बैठ जाओ, uh, बात खत्म हो गई है, नहीं, उनका इंप्लीमेंटेशन सबसे ज्यादा जरूरी है, ठीक है। जैसे अब यहाँ पे एक चीज जो दी गई है ऑफ द टॉपिक है, लेकिन समझो, workers in textile mill in Ahmedabad faced with greater competition from power looms, a majority of textile mills closed down during the 1980s and 1990s। तो अब क्या हो रहा है, जैसे पहले सब हाथ से चलता था, हैंडलूम पे काम होता था, पावर लूम्स आ गई, इलेक्ट्रिक मतलब इलेक्ट्रिसिटी से चलने वाली मशीन्स आ गई हैं, तो उसके चलते क्या है कि वर्कर्स बहुत ज्यादा एक्सप्लॉइट हुए, ठीक। तो यहाँ पे आप क्या करते हैं, किसी न किसी प्रकार के लॉज अगर होंगे कि हाँ वर्कर्स को आप निकाल नहीं सकते थे ऐसे, या फिर उन्हें प्रोटेक्शन देना होगा, तो उनकी मदद हुई होगी ना, ये सारी चीजें। चलो टॉपिक पे अगर वापस आए तो सवाल ये है कि क्या सिर्फ लॉ बना देना सफिशिएंट होता है, समझते हैं। देखो क्या है, तो merely making laws is not enough, सिर्फ कानून बना देने से काम नहीं चलेगा, ठीक है। The government has to ensure that these laws are implemented. Government को ये इंश्योर करना होगा कि जो कानून बनाए ये कानून लागू भी हो लोगों के ऊपर, ठीक है। इंप्लीमेंटेशन इज मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो इंप्लीमेंटेशन की बात अगर करें तो यहाँ पे क्या है, enforcement becomes even more important when the law seeks to protect the weak from the strong, ठीक है। तो अब क्या होता है कि एनफोर्समेंट और ज्यादा जरूरी क्यों हो जाता है, आ, किस सिचुएशन में और ज्यादा जरूरी हो जाता है, वो सिचुएशन भी समझो। देखो क्या हो रहा है यहां पे कि लॉ जो बनाया है तो लॉ वीक को स्ट्रांग से बचा रहा है, ठीक, समझना।
पहली बात तो लॉ है, ठीक है, लॉ सिर्फ होने से कुछ नहीं होगा, लॉ का इंप्लीमेंटेशन जरूरी है। और लॉ का इंप्लीमेंटेशन इसलिए भी जरूरी है क्योंकि लॉ क्या करता है, कमजोर को ताकतवर से बचाता है, और यह ज्यादा जरूरी है क्योंकि कमजोर को अगर बचाने के लिए कुछ नहीं रहेगा तो कमजोर दिखती बात है कि जो ताकतवर है वो क्या करेगा, वो मार ही देगा या फिर वो एक्सप्लॉइट कर ही देगा, किसी ना किसी तरह से नुकसान पहुंचा ही देगा कमजोर को। तो क्योंकि कमजोर है तो इसलिए तो लॉ और ज्यादा जरूरी हो जाता है। ताकतवर होता है तो चलो समझ में आता है कि इससे प्रोटेक्शन ना भी देंगे तो खुद अपना बचाव कर लेगा, लेकिन यहां पे क्या है कि आपको कमजोर को बचाना है तो लॉ तो चाहिए ही चाहिए, ठीक है। अब क्या होता है, रोल ऑफ गवर्नमेंट। तो गवर्नमेंट का क्या रोल होता है, सारा रोल ही तो गवर्नमेंट का होता है। लॉज गवर्नमेंट ही बनाएगी और बनाने के बाद में ये इंश्योर भी गवर्नमेंट ही करने वाली है कि ये लॉज प्रॉपरली इंप्लीमेंट हो, एग्जीक्यूट हो, ये सारी चीजें। देयरफॉर कंक्लूड करते हैं, therefore we can say that through making, enforcing and upholding this laws, law बनाए, ठीक है, मेकिंग, एनफोर्सिंग लागू करें, एंड अपहोल्डिंग, और लागू करने के बाद उन लॉज पे बने भी रहे कि हाँ ये लॉ हमने लागू किया, इसके अगेंस्ट में कोई नहीं जाएगा, ठीक है, चाहे वो अमीर हो, चाहे वो गरीब हो, चाहे वो नेता हो, चाहे वो एक आम आदमी हो, सभी के लिए लॉज इंप्लीमेंट होंगे, ठीक है। The government can control the activities of individuals और private companies so as to ensure social justice. अब देखो दोनों भाई बहन को मिला देते हैं हम, ठीक है। तो लॉ एक तरह से क्या हो गए, जरूरी है फैमिली को कंप्लीट करने के लिए ताकि Social Justice बने। आ गया ना समझ में? तो इस तरह से क्या है कि लॉ और Social Justice दोनों साथ ही साथ चलेंगे। क्या होता है कि लॉज जो है तो एनफोर्समेंट, अपहोल्डिंग, उनकी फ्रेमिंग, ये सब कुछ गवर्नमेंट करेगी, और जब गवर्नमेंट ये सब कुछ करेगी तभी प्राइवेट कंपनीज जो है, इंडिविजुअल्स जो है, उन्हें क्या किया जा सकता है, जस्टिस मिल सकता है, वर्कर्स को जस्टिस मिल सकता है, सामाजिक न्याय मिल सकता है। आया ना समझ में? अब क्या है, तो जैसे एग्जांपल देखोगे तो many of these laws are part of fundamental rights. तो बहुत सारे लॉज हैं जो फंडामेंटल राइट का पार्ट बनते हैं, जो कहीं ना कहीं क्या करते हैं, इंडिविजुअल्स को प्रोटेक्ट देते हैं, सोसाइटी में Social Justice को इंश्योर करते हैं। तो जैसे लॉज अगर देखें क्या क्या है, तो right against exploitation, right against exploitation एक लॉ बना दिया, फंडामेंटल राइट है आपका, ठीक है। Many of these laws are part of fundamental rights. तो फंडामेंटल राइट्स पढ़ा हमने इसी साल Civics में। अब फंडामेंटल राइट है हमारे तो, तो प्रोटेक्शन चाहिए ही चाहिए ना। जैसे राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन है तो no right right against exploitation क्या कहता है, that no one can be forced to work for low wages और अंडर बॉन्डेज। कम पैसों में किसी से काम नहीं करवाया जाए, किसी को बंधुआ मजदूर बना के काम नहीं किया जाए, ठीक है, बॉन्डेज के अंदर में ना रखे उन्हें। फिर क्या है, no child below the age of 14 years shall be employed to work in any factory और माइन और और engage in any other hazardous employment, ठीक है, ये भी आपका फंडामेंटल राइट हो गया। राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन में हमने देखा था ना, चाइल्ड लेबर भी एक तरह से क्या है, चाइल्ड लेबर भी एक तरह का क्राइम है। तो ये चीजें क्या कर रही है, ये ये लॉ है जो Social Justice को इंश्योर कर रहे हैं। अगर ये लॉ नहीं होते तो इन बच्चों को कोई काम पे रख लेता, लोगों को क्या किया जाता, एक्सप्लॉइट किया जाता, कम पैसे दिए जाते, सारी चीजें जब होती तो उसके चलते क्या देखने को मिलता, उसके चलते हमें ये देखने को मिलता कि कहीं ना कहीं Social Justice नहीं हो पा रहा है, न्याय नहीं हो रहा है सोसाइटी में। तो लॉ बने और लॉ ने कहीं ना कहीं Social Justice को इंश्योर किया। फाइन, ये सारा सब कुछ पढ़ा हमने, एक बेसिक जो थीम थी चैप्टर की स्टार्टिंग की उसके बारे में।
क्लियर है? अब नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में मैं आपको भोपाल गैस ट्रेजेडी के बारे में कुछ बताने वाला हूं, ठीक है। उससे रिलेट करेंगे कैसे लॉज और कैसे सोशल जस्टिस काम करते हैं साथ ही साथ में, इसका एक पूरा आउटलाइन देने वाला हूं। क्लियर है? यहां तक सारी चीजें हमने डिस्कस करी है। किसी प्रकार के डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे भोपाल गैस ट्रेजेडी के बारे में। भोपाल गैस ट्रेजेडी क्या है, पहला सवाल आपके मन में, वो क्लियर कर दूंगा मैं। अब आपको करना क्या है, आपको बस इतना करना है, जैसे मैं पढ़ाते जाऊंगा तो टॉपिक को चैप्टर के साथ जोड़ना। Law and social justice हमारा चैप्टर जो है, चैप्टर के साथ जोड़ना। भोपाल गैस ट्रेजेडी क्या है, तो एक एक्सीडेंट जो हुआ था भोपाल में, कब कब हुआ था, तो एट मिडनाइट ऑफ सेकेंड दिसंबर 1984, ठीक है। अब आप अगर गौर करेंगे तो मैंने दो बार एक शब्द कहा है, एक्सीडेंट हुआ था। अब ये जो एक्सीडेंट कह रहे हैं ना लोग, एक्सीडेंट क्यों कह रहे हैं, क्योंकि जो प्लांट था एक, ठीक है, एक केमिकल प्रोड्यूसिंग प्लांट था, केमिकल फर्टिलाइजर प्रोड्यूसिंग प्लांट था, तो वो प्लांट में क्या होती है, गैस लीक हो जाती है, ठीक है। तो लोग कहते हैं कि अब गैस लीक हो गई, उसमें क्या कर सकते हैं, वो एक एक्सीडेंट है। लेकिन मैं इसे कहूंगा ये एक्सीडेंट नहीं था। क्यों नहीं था, आगे डिस्कस करते हैं। देखो तो पूरी आउटलाइन समझाता हूं पहले क्या है। तो एट मिडनाइट ऑन सेकंड दिसंबर 1984, इस दिन क्या होता है, इस दिन भोपाल में, भोपाल का है मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश इंडिया में, ठीक है। और अगर सीधे जाना है भोपाल में तो मैं भोपाल में हूं, ठीक है, ये वीडियो भोपाल में शूट हो रहा है। क्लियर? तो अब क्या होता है, भोपाल में highly poisonous gas methyl isocyanide, ठीक है, MIC, leaked in Union Carbide UC, an American pesticide producing company. क्या होता है कि एक अमेरिकन कंपनी थी यूनियन कार्बाइड, तो यूनियन कार्बाइड जो कंपनी थी उसका प्लांट कहां लगाया गया है, इंडिया में, ठीक है। इंडिया में मतलब वहां पे प्रोडक्शन होने वाला है। क्या प्रोड्यूस करते थे, तो पेस्टिसाइड प्रोड्यूस करते थे, पेस्टिसाइड्स, ठीक है, फर्टिलाइजर्स वगैरह ये प्रोड्यूस किया जाता था। अब अब क्योंकि पेस्टिसाइड्स, फर्टिलाइजर्स वगैरह केमिकल प्लांट होते हैं, सारे केमिकल का यूज किया जाता है, तो वहां पे एक गैस का यूज होता था मिथाइल आइसोसाइनाइड का, ठीक है। मिथाइल आइसोसाइनाइड जो है तो ये एक हाईली पॉइजनस गैस होती है, ठीक है। इनहेल कर लोगे तो मतलब जहर का काम है, जैसे जहर मुंह से खाते ना, ये सांस से चले जाएगी। तो एक हाईली पॉइजनस गैस थी। अभी क्या होती है, लीक होना स्टार्ट होती है रात में। रात में सेकेंड दिसंबर लगभग लगभग साढ़े बारह बजे के आसपास क्या होता है, गैस लीक होना स्टार्ट होती है, स्टार्ट हो गई है। तो उसके चलते क्या होता है, उसके चलते बहुत सारे लोगों ने सफर किया। क्यों? क्योंकि जब गैस आ, मतलब उस दिन रात में क्या होता है कि लोगों ने धीरे धीरे सोए थे सब, साढ़े बारह बजे तो सो जाते हैं ना। अब क्या होता है, रात में लोग सोए होते तो उन्होंने देखा कि यार कुछ फ्यूम्स आ रही है ऐसी, एटमॉस्फेयर जो है तो वो क्या हो रहा है, थोड़ा सा फॉगी सा हो गया है, और जो इनहेल कर रहे हैं लोग तो खांसियां चलना चालू हो गई, ठीक है, सांस लेने में प्रॉब्लम जा रही है, लंग्स फूलने लगे, ये सारी दिक्कतें होने लगी। तो लोगों ने जब बाहर निकल के देखा तो सारा धुआं धुआं था, और जो लोग पास में थे, जो प्लांट था यूनियन कार्बाइड का, ओल्ड भोपाल ओल्ड सिटी के उधर है, ठीक है, तो वहां पे लोगों ने क्या करना स्टार्ट कर दिया, सफर करना स्टार्ट कर दिया। लोगों को इनहेल करने में, ऑक्सीजन इनहेल करने में प्रॉब्लम्स होने लगी, ठीक। सुबह तक ये एक मौत का तांडव बन चुका था, बहुत सारे लोगों की डेथ हो गई, खास करके बच्चे वगैरह जो थे उनकी डेथ हो गई, ठीक है, बुजुर्ग जो थे उनकी डेथ हो गई, बाकी कुछ लोगों की क्या हो गई कि आंखों की रोशनी चले गई है, कि ठीक है, कुछ लोगों को किसी ना किसी तरह की रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम हो गई है। अगले दिन इतनी सारी डेथ हो गई कि मास क्रिमिनेशन करना पड़ा। मास क्रिमिनेशन मतलब क्या है कि एक साथ बहुत सारी अस्थियाँ जलाना पड़ी, ये सारी समस्या हुई और चीजें वहाँ पे खत्म नहीं हो गई। उसके बाद में भी क्या हुआ, उसके बाद में भी जैसे जो बच्चे बाद में जन्म लेते रहे, मतलब मान लो कि कोई एक विक्टिम था कोई भोपाल गैस ट्रेजेडी का, उस इंसान के उस इंसान ने इनहेल करी थी मिथाइल आइसोसाइनाइड, तो अब क्या होता है कि उसके जीन्स में, उसके ब्लड में, उसके सेल्स में चले जा चुकी है वो मिथाइल आइसोसाइनाइड, तो बाद में जो बच्चे जन्म लिए होंगे वो बच्चे भी क्या है तो they were born with some defects, ठीक है, तो किसी ना किसी प्रकार की बीमारी, किसी ना किसी प्रकार के अंग की कमी के साथ में बच्चों का जन्म हुआ। अब ये इतना आ, कह सकते हैं एक तरह से एक ये ट्रेजेडी ही रही ना, भोपाल गैस ट्रेजेडी जो कह रहे हो तो एक हादसा है, तो बहुत बड़ा हादसा है, लेकिन इस हादसे को आप एक्सीडेंट का नाम देके इग्नोर नहीं कर सकते हो, ठीक है। This disaster was not an accident, इसे एक्सीडेंट नहीं बोलोगे आप। क्यों? क्योंकि एक्सीडेंट वो होता है जो आपके जानने के बिना होता है, समझना इस चीज को। एक्सीडेंट क्या होगा कि आप गाड़ी चला रहे हो, आप ऐसा होता है कि गाड़ी चला रहे हो जानबूझ के ठोकोगे बोलोगे अरे यार एक्सीडेंट हो गया, जानबूझ के नहीं ठोकोगे ना। क्या होता है कि जो आप नहीं जान रहे हो और तो हो गया, मतलब आपको पता नहीं है, गलती से आपकी गाड़ी में टक्कर हो गई किसी की, तो वो एक्सीडेंट कहलाएगा। लेकिन यहाँ पे क्या है कि जो गैस लीक हुई है तो ये ऐसा नहीं है कि गैस लीक गलती से हुई है, इसके पीछे कारण रहा है। अब ये भी नहीं है कि किसी ने खुद जाके लीक करी है, लेकिन आपको पता था गैस लीक हो सकती है, ऐसा कुछ सिचुएशन डेवलप हुई थी। क्लियर करते हैं, देखो क्या है। तो यूनियन कार्बाइड जो है had deliberately ignored the essential safety norms. Essential safety norms क्या आ गए, जैसे यूनियन कार्बाइड को पता था कि इतने वर्कर्स रखना है, इस क्वालिटी का प्रोडक्ट यूज करना है, ये सारी चीजें करना है, तब जाके सेफली प्लांट चल पाएगा। लेकिन यूनियन कार्बाइड ने क्या किया, पैसे बचाने के चक्कर में वर्कर्स कम रखे। आगे आगे मैं बताऊँगा आपको कि नाइट शिफ्ट में जितने वर्कर्स होना चाहिए थे उतने वर्कर्स नहीं रख रहे थे वो, ठीक है। जो लॉज फॉलो करके क्लियरेंस लेना था, मतलब कि ये जगह सही है कि नहीं है, ये इस तरह का प्लांट लगाना है, रेसिडेंशियल एरिया में लगाना है, यहाँ लोग रह रहे हैं आसपास, क्या लगा सकते हैं, उन सारी चीजों पर क्या जल्दीबाजी करके उन्होंने फटाफट फटाफट काम करवा लिया। क्यों? क्योंकि पैसा कमाना था। लेकिन अब जब इतने सारे सेफ्टी नॉर्म्स, ठीक है, इतने सारे लॉज को ब्रीच करते हुए आपने इस तरह से प्लांट लगाया है, तो ये डेलिबरेटली आपको पता था कि हादसा हो सकता है, फिर भी आपने उस चीज को आगे बढ़ाया, तो ये एक्सीडेंट कैसे कहलाएगा बताइए। मतलब ये तो क्या होता है, देख जानते बूझते हुए आपने गलती करी ना, तो उस सेंस में क्या इसे आप एक्सीडेंट नहीं बोलोगे। आया समझ में? तो despite all this it refuse to accept its responsibility. चलो ये सब कुछ हो गया, लेकिन बंदा मानने को ही नहीं तैयार है, ठीक है। यूनियन कार्बाइड इस चीज को मानने को नहीं तैयार है कि ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी या फिर आ, आ, जो हुआ है, जो ट्रेजेडी हुई है तो उसमें उनकी गलती हो कहीं ना कहीं, ठीक है। वो बोलते हैं हमारे हमारे प्लांट से गैस लीक हुई है, चलो ये तो मान लिया, लेकिन हमारी कोई गलती नहीं है। तो वो क्या है, अपना पलड़ा साफ करने लगे वहाँ पे। फिर क्या होता है, जैसे आप गवर्नमेंट ने, इंडिविजुअल्स ने, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो ना कि बहुत सारे लोगों ने प्रोटेस्ट करना स्टार्ट कर लिया, यूनियन कार्बाइड कर्मचारी संघ बनाया गया भोपाल में, ठीक है। मीटिंग्स होती थी यहाँ पे, रिलीफ मिनिस्ट्री वगैरह सब कुछ की आ, जो विक्टिम्स है उन्हें अब चलो जिसकी जान चलेगी तो देखो जाने वाला तो वापस नहीं आ सकता, लेकिन आप मॉनेटरी कंपेंसेशन देके क्या कर सकते हो, कहीं ना कहीं थोड़ा सा उनके दुख दर्द को कम कर सकते हो। तो आ, A 3 billion compensation case was filed in 1985 but accepted lowly 470 million in 1989 ठीक है, तो 1989 में फाइल किया था, 1985 में चार साल बाद सिर्फ कितना मिला, तो 470 मिलियन का मिला, और फाइल कितना किया था, 3 बिलियन। तो देख लो किस लेवल पे 3 बिलियन का कंपनसेशन डिमांड किया था, लेकिन इतना कम मिला। लोगों ने बड़ा क्या किया इस चीज के लिए प्रोटेस्ट किया, लोग, लोगों ने क्योंकि सफर भी बहुत ज्यादा किया, ठीक है। Despite the overwhelming evidence pointing to UC as responsible for the disaster, it refused to accept its responsibility. उसने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से पल्ला झाड़ लिया और गवर्नमेंट सुप्रीम कोर्ट ने भी बोल दिया कि ये, ये क्या है, ये अमाउंट सही है। लोग आज भी क्या होता है भोपाल में इस चीज के लिए प्रोटेस्ट करते रहते हैं। भोपाल में बहुत सी चीजें बंद रहती हैं, खास करके कब, थर्ड ऑफ दिसंबर को, क्योंकि ये दिन थर्ड दिसंबर स्टार्ट हो गया था ना, मिडनाइट सेकंड दिसंबर में हुआ था। अब ये मैंने आपको पूरी कहानी बताई, आपने कहानी सुनी, अब इसको सुन के यहीं पे खत्म नहीं करना है। अब यहाँ पे आप थोड़ा सा क्रिटिकली एनालाइज करो, चैप्टर से जोड़ो, मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था, आप चैप्टर से जोड़ो कि Law and Social Justice की जब आप बात करते हो तो यहाँ पे लॉ थे नहीं थे, थे भी तो उन्हें क्या किया गया, वायलेट किया गया। अब क्योंकि लॉ नहीं थे तो क्या सोशल जस्टिस मिल सकता है बताओ, क्या न्याय मिल सकता है? बहुत मुश्किल है। तो उस सेंस में क्या है, जो भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई है इसमें अगर प्रॉपर लॉज को इंप्लीमेंट किया जाता है, ठीक है, पकड़ा जाता है यूनियन कार्बाइड के ओनर को और बोला जाता है दो कंपनसेशन भैया, ठीक है, लॉज होते हैं अगर इस तरह से कि आप ये प्लांट नहीं लगा सकते हो रेसिडेंशियल एरिया में, यहाँ बहुत खतरनाक हो सकता है, अगर मान लो किसी भी प्रकार का एक्सीडेंट होता है तो लोगों को बहुत ज्यादा सफर करना पड़ेगा। एक डॉक्यूमेंट्री है, उसे देखिएगा यूनियन कार्बाइड के ऊपर, मतलब ये जो पूरा भोपाल गैस ट्रेजेडी हुआ उसे। तो ये सारी चीजें क्या, ये सारी चीजें हमें कहीं ना कहीं ये दर्शाती है कि लॉज और लॉज होंगे तो कहीं ना कहीं आप न्याय बहुत अच्छी तरह से दे पाएंगे, नहीं तो अगर in the absence of laws you can't expect for the justice, कानून कैसे जंगल राज चलेगा ना फिर तो। ये सारी चीजें थी इस वीडियो लेक्चर में। अब देखो क्या है, अब ये पूरा जब कहानी बताई तो इसमें आपको ये भी चीज समझ में आ गई कि सफर किसने करा होगा, इंडिविजुअल ने सफर किया होगा, ठीक है, जो काम करने वाले वर्कर्स थे उनकी तो वहीं पे स्पॉट पे डेथ हो गई होगी। तो अब हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में ये देखेंगे कि वर्कर की क्या वर्थ होती है, ठीक है, एक वर्कर की कितनी वैल्यू होती है, उस चीज को मैं आपको नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में बताने वाला हूं। आई होप चीजें यहां तक क्लियर है, किसी प्रकार के डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे what is a worker's worth, एक मजदूर की, एक वर्कर की कीमत क्या होती है। किसी भी इंसान की जान की कीमत आप कभी नहीं लगा सकते हो, ये पॉसिबल ही नहीं है ना। हर इंसान उसके जो प्रिय रहेंगे, ठीक है, जो उसके क्लोज वंस रहेंगे, तो उनके लिए वो करोड़ों से भी ज्यादा का होगा। आया समझ में? लेकिन फिर भी हम ये सवाल पढ़ रहे हैं, पूछ रहे हैं, क्यों, कारण जानना जरूरी है। पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया था, पिछले वीडियो में मैंने आपको भोपाल गैस ट्रेजेडी के बारे में बताया था और जो भी होता है वहां पे, ठीक है, यूनियन कार्बाइड जो कंपनी थी उसमें जो भी हुआ, तो ये जो इंसिडेंट हुआ था वो इंसिडेंट हमसे एक सवाल पूछता है कि हमने इतनी लापरवाही कैसे बरती, क्या वैल्यू है हमारे लिए एक वर्कर की? क्या हम उसे सिर्फ एक वर्कर की तरह कंसीडर करते हैं? हो सकता है जो इकोनॉमिकली और पॉलिटिकली जिसके पास पावर नहीं है तो हम उसे यूँ ही छोड़ देंगे, ये एक सवाल उठता है। अब सब, समझना यह भी जरूरी है कि ऐसा क्यों हुआ, हमारे ही देश में क्यों हुआ, ठीक है। जैसे अगर हम देखें कि डिजास्टर हैपेंड इन भोपाल, भोपाल हमारे देश में है। अब सवाल ये आता है यहाँ पे एक और कि अमेरिकन कंपनी है वो अमेरिका से इतनी दूर, हजारों किलोमीटर दूर आके इंडिया में ही क्यों प्लांट लगाती है? प्लांट लगाती है, यहाँ पे हादसा होता है ना, वो कंपनी यहाँ आती ना, ना यहाँ पे क्या होता है यूनियन कार्बाइड अपना प्लांट लगाती और किसी प्रकार का हादसा होता, चीजें बहुत सॉर्टेड रहती ना। लेकिन फिर भी वो अमेरिका से इतनी दूर से कंपनी यहाँ आई, तो अब आप क्या बोलोगे सर ये तो ग्लोबलाइजेशन है, सारी इकोनॉमीज आपस में जुड़ रही है तो आ गई कंपनी। नहीं, ऐसा नहीं है, उसके पीछे के अंडर करंट जो है, ठीक है, वो समझना जरूरी है कि आखिर कारण रहा क्या होगा। देखिए there are multiple reasons for it, एक कारण नहीं है, बहुत सारे कारण हैं। आप एक क्या, मैं आपको बहुत सारे देता हूं कारण। देखिए सबसे पहली चीज क्या है, अगर अमेरिका में यूनियन कार्बाइड अपना एक और प्लांट लगाता तो क्या होता, तो उसे वहाँ पे वर्कर्स को सैलरी जो इंडिया में दे रहा है उससे ज्यादा देना पड़ती, ठीक है। दूसरी चीज क्या है, वर्कर्स को सैलरी देना पड़ती, फिर जो गवर्नमेंट के लॉज वगैरह थे तो उस हिसाब से क्लियरेंस बहुत लेट मिलता, बहुत आसानी से नहीं मिलता, ठीक है, जिसके चलते उसे वेट करना पड़ता। फिर क्या है, हाउसिंग फैसिलिटी देना पड़ती वर्कर्स को, वर्कर्स को दूसरे एम्प्लॉयमेंट बेनिफिट्स देना पड़ते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पे लॉज ऐसे हैं कि आपको वर्कर्स के बारे में बहुत सोचना पड़ेगा। कहां? अमेरिका में। लेकिन यही चीज अगर बात की जाती है इंडिया में तो क्या होता है कि यहाँ पे cheap labours are available in India as compare to USA. USA के कंपैरिजन में यहाँ पे आपको लेबर कम पैसों में मिल जाएगा, यहाँ पे कोई हाउसिंग फैसिलिटी देना नहीं पड़ेगी, यहाँ पे कोई दूसरे बेनिफिट्स नहीं देना पड़ेंगे। जब इस तरह से इतने सारे एडवांटेजेस दिखे यूनियन कार्बाइड को, बस क्या था कि बहुत दूर जाके प्लांट लगाना पड़ेगा। और जी हाँ, अब ग्लोबलाइजेशन काम आ गया, हमने बोला कि सारी चीजें हो तो जाती है, वहीं पे प्लांट लगा देते हैं इंडिया में। तो इसके चलते क्या है कि यूनियन कार्बाइड अमेरिकन कंपनी होते हुए इंडिया में आती है, इंडिया में हादसा करके यहाँ से भाग के चले जाती है। आज भी देखा जाए तो लोग सफर कर रहे हैं भोपाल गैस ट्रेजेडी के कारण, आज भी वहाँ पे जो टॉक्सिक एलिमेंट्स हैं अभी भी पड़े हुए हैं। क्लियर है क्या होता है? तो इसके पीछे के कारण समझो, क्यों उन्होंने ये डेस्टिनेशन चूज करी, क्यों इंडिया को आके यहाँ पॉल्यूट किया, क्योंकि यहाँ पे उन्हें सस्ता लेबर मिल रहा था। Lower working conditions including lower safety measures are used as a way of cutting cost. यहाँ पे उनको प्रॉफिट ज्यादा बन रहा था, यूनियन कार्बाइड जो कंपनी थी वो यहाँ से प्रॉफिट ज्यादा कमा सकती थी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कॉस्ट जो है बहुत कम लग रही थी। कॉस्ट कैसे बहुत कम लग रही थी ये भी समझो। यहाँ पे क्या है कि अमेरिका में जितने सेफ्टी नॉर्म्स को फॉलो करना पड़ता, अगर प्लांट अमेरिका में लगाते एक और, तो वहाँ पे उन्हें बहुत सारे सेफ्टी नॉर्म्स को फॉलो करना पड़ता। जैसे क्या है कि मशीन्स वगैरह, मैकेनिकल एक तरह से वार्निंग सिस्टम, ये सारी चीजें, वो पैसे लगते हैं, लेकिन वही सारी चीजें इंडिया में नहीं करना पड़ रही थी। अमेरिका में ट्रेनिंग पीरियड ज्यादा था, यहाँ ट्रेनिंग पीरियड कम कर सकते थे। हमारे यहाँ एक बहुत अच्छी चीज क्या मिली उनको पता है, हमारे यहाँ बहुत अच्छी चीज मिली उन्हें करप्शन, कि पैसा देके सारा काम हो जाता है। अभी कैसे क्या क्या हुआ वो बताता हूं। तो एग्जाम्पल यूनियन कार्बाइड के केस में देखें, जिसने भोपाल गैस ट्रेजेडी को जन्म दिया। तो वहाँ पे क्या होता है कि उन्होंने किस तरह से इंडिया को डेस्टिनेशन चूज किया, ये यहाँ पे पता नहीं क्यों गूगल लिखा रहा है, यहाँ पे पीरियड है पीछे, ठीक है। तो क्यों डेस्टिनेशन चूज किया, तो देखो between 1980 1984 the work crew for the MIC plant was cut in half from twelve to six workers, ठीक है, 12 से 6 वर्कर्स। समझ रहे हो इस चीज को, काम आधा कर दिया है। पहले 12 लोगों को काम पे रखना पड़ता, लेकिन उन्होंने सोच लिया कि हाँ छह लोग ओवर टाइम करवा के कैसे भी करवा के काम कर लेंगे, तो 12 से 6 करवा लिए, आधे पैसे कम हो गए सीधे, ठीक है। तो between 1980 and 1984 the work crew for the MIC plant was cut in half from 12 to 6 workers. अगली चीज क्या है, the period, the period of safety training for workers was brought down from 6 months to 15 days, ठीक है। तो जो सेफ्टी जो पीरियड है, जो ट्रेनिंग के लिए जो टाइम पीरियड दिया गया है, तो टाइम पीरियड को कितने महीने की ट्रेनिंग हो रहा था, छह महीने की ट्रेनिंग होना था, तो महीना तो छोड़िए उन्होंने पंद्रह दिन में ही खत्म कर दी। तो अब सोचो आदमी छह महीने में कितना सीखता और पंद्रह दिन में कितना सीखा होगा। तो इस तरह से क्या है, क्योंकि ट्रेनिंग में कॉस्ट लग रही थी ना, लोगों को ट्रेनिंग देना पैसा लगेगा, तो ये सारा कॉस्ट रिडक्शन करते चले गई कंपनी। क्यों? क्योंकि उन्हें प्रॉफिट कमाना था बस। अब प्रॉफिट कमाने के चक्कर में उन्होंने इतना बड़ा लॉस लेके बैठ गई, ठीक है। कंपनी करोड़ों का लॉस खा जाए, हमें उससे कोई लेना देना नहीं है, लेकिन लोगों को कितनी परेशानी हुई उस चीज से, क्लियर है। फिर क्या आता है, the post of night shift worker for the MIC plant was abolished. ये सबसे खतरनाक चीज हुई। क्या होता है कि अगर एक नाइट शिफ्ट वर्कर होता तो शायद चीजें संभाल लेता, वो प्लांट को जल्दी से बंद कर देता, कुछ भी कर देता। लेकिन अब क्योंकि उन्होंने सोचा कि नाइट में जरूरत क्या है, प्रोडक्शन तो होता नहीं, तो बंद रख दो, कंपनी को जरूरत नहीं है नाइट शिफ्ट में आ, किसी को जॉब देने की। अब वो एक जॉब के चक्कर में उन्होंने क्या कर दिया, ए, इतना बड़ा डिजास्टर करवा दिया, ठीक है। अब देखो क्या है, तो अब वापस से अगर टॉपिक के सवाल पे आते हैं, what is a workers worth, तो अब आपने यहाँ पे जो कॉस्ट रिडक्शन करा है वो किस बिहाफ पे करा पता है? आप जितना पैसा कम करते जा रहे हो आप उतना लोगों की जान खतरे में डाल रहे हो। तो क्या होती है एक वर्कर्स कॉस्ट, ठीक है। ऐसा कोई आपको मॉनेटरी अमाउंट में बता नहीं सकता हूं मैं कि हाँ एक लाख रुपए दो लाख रुपए, आप खुद समझो कि आप लोगों की जान को मायने नहीं दे रहे हो, आप आपके प्रॉफिट को ज्यादा देख रहे हो। तो ये क्या है, ये एक तरह से देखा जाए तो ये कहीं ना कहीं हमारे हमारे एंड पे कमी रह गई कि हमने लॉ जो बनाए तो वो लॉ सही तरह से नहीं बनाए, जिनके चलते क्या करना पड़ा हमें, ये खामियाजा भुगतना पड़ा। क्लियर है। अब अगर जैसे कंपैरिजन आप डेवलप करो, कंपैरिजन वेस्ट वर्जीनिया यूएसए, यूएसए में जो यूनियन कार्बाइड का प्लांट है उसका, और यहाँ पे इंडिया में जो उन्होंने भोपाल में यूनियन कार्बाइड का प्लांट लगाया था, तो कंपैरिजन करो। देखो यहाँ पे क्या है, comparison between US safety system in Bhopal and its other plant in US, ठीक है। तो क्या होता है, मतलब यूसी यूनियन कार्बाइड्स, तो यूनियन कार्बाइड का जो यूएस में प्लांट है तो वहाँ पे सब कुछ कंप्यूटराइज्ड वार्निंग सिस्टम है, ठीक है, morning monitoring system were in place, तो सारी चीजें। अब देखो यहाँ पे वही है कि इंडिया में ये सब कुछ नहीं लगाना पड़ेगा, कंप्यूटराइज्ड वार्निंग सिस्टम, मॉनिटरिंग वगैरह ये सब कुछ नहीं करना पड़ेगी, तो पैसा बच गया इंडिया में। और यही चीज यूएसए में करने में उन्हें पैसा लग रहा था। तो ये क्या होता है, ये डिफरेंस क्रिएट करती है ये सारी चीजें, क्लियर है। वही अब UC plant in Union Carbide का अगर प्लांट देखें हम भोपाल में, तो whereas the UC plant in Bhopal relied mainly Relied on manual gauges and the human senses to detect gas leaks. यहाँ पे किस चीज पर डिपेंड करा कि अगर गैस लीक होगी तो मैनुअल गॉजेस बजा दी जाएँगे, सायरन बजा दी जाएँगे कि हाँ गैस लीक हो रही भाग लो, जिसको जितने भागते बन जाए। आप कोई बुजुर्ग है, कोई बच्चा है, वो कैसे जाएगा बताइए, ठीक है। फिर अगली चीज क्या है कि यहाँ पे सेंसर्स कौन थे पता है? यहाँ पे सेंसर्स ह्यूमन बींग्स थे। जब गैस लीक होगी तो अपने आप ह्यूमन सेंसर्स से वो सेंस कर लेंगे, जैसे अब लोगों ने इनहेल की होगी तब उन्हें समझ आएगा यार गैस लीक हो रही है। लेकिन यहाँ पे यूएस में ऐसा नहीं था। क्यों? क्योंकि यहाँ की गवर्नमेंट ने स्ट्रिक्ट लॉज बनाए, उन स्ट्रिक्ट लॉज को इंप्लीमेंट किया गया, एनफोर्स किया गया, तभी तो यहाँ पे न्याय मिल पाया, ठीक है। ये लोगों की जान की कीमत समझी ना इन्होंने यहाँ पे। और हमने क्या करा, प्रॉफिट कमाने के चक्कर में हमने ये सेफ्टी स्टैंडर्ड्स को भूल गए। क्लियर? तो at the West Virginia plant emergency evacuation plans were in place but non existent in Bhopal. और वो क्या है कि वर्जीनिया में यह भी था कि अगर मान लो यहाँ गैस लीक होती तो यहाँ भागने के इवैक्यूएशन के पूरे प्लान्स थे कि यहाँ किस तरह से अगर मान लो प्लान फेलियर हो जाता है, गैस, गैस लीक होने लगती है तो क्या किया जाएगा। लेकिन इंडिया में ऐसा कुछ नहीं था। बोलोगे क्यों नहीं था, इंडिया में भी रख सकते थे, लेकिन फिर प्रॉफिट कैसे कमाते, कॉस्ट रिड्यूस करना था, तभी तो इंडिया में प्लांट आया। आया ना समझ में? तो ये सारी दिक्कतें हुई है कि जहाँ जहाँ क्या है कि क्लियरेंस की जब बात आई तो उन्होंने बहुत आसानी से चीजों को करते चले गए और वो एक बड़ा हादसे का रूप ले बैठी। तो why are there such sharp differences in safety standards across countries, ठीक है। अब सवाल यहाँ पे ये भी उठता है कि चलो वर्कर्स की कॉस्ट अगर देखें तो प्रॉफिट कमाने के चक्कर में उन्होंने जान की कीमत तो क्या दी दी, बहुत मिनिमल कर दी। लेकिन सवाल यह आता है कि वर्जीनिया में तो बहुत स्ट्रिक्ट चीजें हैं सारी चीजें, ठीक है। यूएस में अगर हम देखेंगे तो वहाँ पे सारे सेफ्टी स्टैंडर्ड्स वगैरह सब कुछ फॉलो किए गए और इंडिया में ऐसा क्यों नहीं है, ठीक है। And even after the disaster happened why was the compensation to the victim so low, ठीक है। और डिजास्टर हो भी गया उसके बावजूद भी क्या है कि कंपनसेशन इतना कम क्यों मिला। तो सवाल उठते हैं बिल्कुल कि इस देश में और इस देश में क्या फर्क आ जाता है। तो आप जानते हो उस देश में और इस देश में क्या फर्क आ जाता है कि हमारे यहाँ जो सिस्टम है वो सिस्टम में क्या है, समस्याएँ हैं। लेकिन आ, वहीं आप दूसरे कंट्रीज में देखते हो तो उन्होंने सिस्टम को कहीं ना कहीं स्ट्रीमलाइन करके रखा है। देखो परफेक्ट कुछ नहीं होता है, कहीं भी कोई परफेक्ट नहीं होता है, ठीक है। अभी आप इसको इंडिविजुअली अप्लाई कर लो, चाहे कंट्रीज पे अप्लाई कर लो। जैसे हमने देखा कि अगर यूएस में है फैसिलिटीज तो वहाँ पे लोगों ने अपना माइंडसेट बनाया वैसा कि वो परफेक्टली स्ट्राइव कर रहे हैं। वहीं दिक्कत क्या हो जाती है कि हमारे देश में हम जो है उसे बेहतर समझ के बैठ जाते हैं, ठीक है, हम कंपीट नहीं कर रहे हैं उस चीज तक, उस लेवल तक अपने आप को उठाने के लिए। और यही दिक्कत गई यहाँ पे कि इंडियन गवर्नमेंट ने क्या सोचा, ठीक है कोई हादसा होगा क्या इस तरह से, और यहाँ पे ने क्या सोचा यूएस गवर्नमेंट ने कि हादसा हो सकता है, और उसी चीज ने डिफरेंस क्रिएट कर दिया। यहाँ पे लॉस थे, यहाँ पे एनफोर्समेंटिंग मतलब एनफोर्सिंग एजेंसीज थी, यहाँ पे लॉज भी नहीं थे ना एनफोर्सिंग एजेंसीज थी, किस तरह से परमिशन मिली, सब कुछ हवा में हुआ। क्लियर है? अब क्या होता था देखो, अगर जो क्वेश्चन मैंने आपसे भी पूछा था कि जो शार्प डिफरेंस देखने को मिलते हैं यूएस में और इंडिया में, तो क्या है उसके पीछे कारण? Reasons for such sharp differences are easy availability of workers, ठीक है। इंडिया में वर्कर्स बहुत आसानी से मिल जाते हैं, खूब पॉपुलेशन है, पॉपुलेशन खूब है तो बहुत आसानी से कोई भी, क्योंकि अनएम्प्लॉयड घूम रहे हैं ना, वर्कर्स ज्यादा है, तो since there is no much एम्प्लॉयमेंट, ठीक है, there is so much, sorry, so since there is so much unemployment, there are many workers, there are many workers who are willing to work in unsafe conditions in return for a wage, ठीक है। अब देखो एक ये सिंपल सा लॉजिक समझाता हूं मैं। जॉब अगर 5 है, करने वाले 500 है, तो ये 500 में से 5 ही चाहिए रहेंगे। अब ये 500 में से जो 5 आने वाले हैं ना, तो वो सेलेक्ट करने वाला इंसान भी देखेगा कि मैं 5 उन लोगों को सेलेक्ट करूं जो कम से कम में मुझे काम करके दे देंगे। और उसी के चलते क्या होता है, उसी के चलते प्रॉब्लम्स क्रिएट होती है। क्या हुआ कि वर्कर्स ने देखा यार अनएम्प्लॉयमेंट है, काम नहीं है, तो उन्होंने बोला कि आप तो कैसे ही कंडीशन में काम करवा दो हम कर लेंगे। तो अब कंपनी ओनर्स जो है कैसे फायदा नहीं उठाएंगे इस चीज का, उठाएंगे, बिल्कुल फायदा उठाएंगे, ठीक है। तो making use of the workers vulnerability, employers ignore safety in work place. तो एम्प्लॉयर्स क्या सोचते हैं, पहले प्रॉफिट कमा लो, सेफ्टी वेफ्टी तो होती रहेगी। आगे समझे? तो एम्प्लॉयर्स क्या कर रहे हैं यहाँ पे, they are ignoring safety in work place. Due to this there are regular reports, ठीक है, रेगुलर रिपोर्ट्स ऑफ एक्सीडेंट्स, ठीक है, of accidents in construction sites, mines और factories due to the, due to the callous attitude of the employers, ठीक है। तो मतलब कठोर एटीट्यूड कहा जाएगा इसे अगर जैसे। तो कॉलस एटीट्यूड में क्या है कि ध्यान नहीं दिया जाता कि सेफ्टी हो है, मतलब सेफ्टी इक्विपमेंट्स है या नहीं है, जो सिस्टम फॉलो किया जा रहा है उसमें कितना खतरा, खतरा है, कितना खतरा नहीं है। इन सारी चीज़ों के चलते क्या हो रहा है, इन सारी चीज़ों के चलते कहीं ना कहीं कॉस्ट किसको पे करना पड़ रही है अल्टीमेटली, जो ग्राउंड फोर्स होती है, जो वर्कर्स होते हैं। आपने सुना कभी कि यूनियन कार्बाइड के जो ओनर थे, साइमन नाम था शायद, ठीक है, कि उन्हें कुछ हुआ हो, उन्हें सांस लेने में दिक्कत गई हो, क्यों? क्योंकि वो यहाँ थे ही नहीं, ठीक है। अगर गैस लीक हुई भी तो उन्होंने पैसे दे दिए कि हाँ ये कंपनसेशन ले लो, कंपनसेशन भी कम दिया। तो उसके पीछे कारण क्या है? कारण ये रहा कि हमारे यहाँ लॉ, देखो स्ट्रिक्ट लॉज नहीं थे, इस चीज को तो मैं प्रायोरिटी दूंगा, आपकी बुक में नहीं लिखा लेकिन ये कारण रहेगा, स्ट्रिक्ट लॉज का एनफोर्समेंट नहीं हो पाया। लेकिन उसके अलावा एक कारण ये भी रहेगा कि हमारी पॉपुलेशन हमें बहुत सारे वर्कर्स खड़े कर दिए, अनएम्प्लॉयड थे तो लोगों ने जैसे कंडीशन में काम करने को दिया जाएगा वैसी कंडीशन में करेंगे लोग काम। लेकिन यही ठीक इसके उलट अगर आप यूएस में देखोगे तो वहां पे क्या है, वर्कर्स खाली बैठे रहेंगे लेकिन खतरे वाली जगह पे नहीं जाएंगे ना, क्योंकि उन्हें पता है कि यहाँ पे हमारी गरज नहीं है, गरज किसकी है, एम्प्लॉयर की, एम्प्लॉयर को हमें हायर करना ही पड़ेगा। तो उस तरह से क्या होता है, इस तरह से what is a workers worth, तो ये डिपेंड करता है कि वहां पे आप कितनी वैल्यू दे रहे हो एक वर्कर को, काम को, लॉज को, इन सारी चीजों के ऊपर डिपेंड करता है। क्लियर है? So this was all about. अब हमने ये देख लिया कि लॉज के एब्सेंस में बहुत खतरे हो सकते हैं, तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में एनफोर्समेंट के बारे में ही देखेंगे कि लॉज एनफोर्समेंट क्यों इंपॉर्टेंट है, कैसे काम करते हैं, सारी चीजें। आई होप चीजें यहां तक क्लियर हैं। किसी प्रकार के डाउट हैं तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे एनफोर्समेंट ऑफ सेफ्टी लॉज।
पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया कि किस तरह से सेफ्टी लॉज जो होते हैं हम उन्हें इग्नोर कर रहे हैं कहीं ना कहीं। किसके कॉस्ट पे? तो हम वर्कर्स की लाइफ के कॉस्ट पे उन्हें इग्नोर कर रहे हैं। वर्कर्स की लाइफ पे कैसे इग्नोर कर रहे हैं? तो हम लॉज को इंप्लीमेंट नहीं कर रहे हैं, उसका कॉस्ट किसे देना पड़ रहा है? उसका कॉस्ट कहीं ना कहीं वर्कर्स को अपनी जान गंवा के देना पड़ रहा है, जैसे हमने भोपाल गैस ट्रेजेडी वाले केस में देखा। फाइन, यहां तक चीजें क्लियर है। अब आगे क्या है देखो, एनफोर्समेंट ऑफ सेफ्टी लॉज। तो आपने सेफ्टी लॉज अगर रखे भी हैं तो वही वाली बात है कि सिर्फ मास्क खरीद लेने से ऐसा नहीं कि गारंटीड है कि आप बच जाओगे, आपने मास्क खरीद लिया। कोरोना वायरस है तो आपको क्या करना होगा, उसे पहन के रखना होगा ना। वही चीज यहां पे भी है कि आपने लॉज बना दिए, उनको एनफोर्स नहीं कर रहे हो तो वो लॉज किसी काम के नहीं, आग लगा दो उन लॉज में। आया समझ में? ये सिंपल सी चीज यहां पे बताई गई है। तो जैसे गवर्नमेंट जो होती है, ठीक, गवर्नमेंट क्या करना होता है, गवर्नमेंट का काम क्या होगा? Government should ensure that safety laws are implemented, properly implemented, कि जो लॉज बने हैं वो लॉज क्या हो, इंप्लीमेंट हो। साथ ही साथ it upholds the article 21 and constitution. Upholds the article 21 क्या है? आर्टिकल 21 है राइट टू लाइफ, ठीक है। अब जरा रिलेट करो, देखो ये ये चीजें ऐसी है जो बुक में नहीं है, लेकिन मैं आपको पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूं, इसको समझना अच्छे से। कॉन्स्टिट्यूशन हमारा क्या बोलता है कि हर इंसान को राइट टू लाइफ है, ठीक। अब क्या होता है कि यूनियन कार्बाइड जैसे अगर प्लांट्स लगेंगे जो सेफ्टी लॉस को इग्नोर करके लगाए गए हैं, तो क्या हो रहा है कि लोगों को जो कॉन्स्टिट्यूशन ने राइट दिया है, राइट टू लाइफ, वो जीने का जो अधिकार है, आप उसके ऊपर क्या कर रहे हो, एक तरह से खतरा डाल रहे हो कि नहीं डाल रहे हो, ठीक है। आपने प्लांट अलाउ कर दिया जो कि एक हजार्डियस प्लांट है, ठीक है, कभी भी गैस लीक हो सकती है, आप रेसिडेंशियल एरिया में उसे लगा रहे हो, तो आप क्या कर रहे हो, आपने लॉ बना भी दिया, लॉ को एनफोर्स भी कर दिया, लेकिन हो क्या चीज रही है यहाँ पे कि you are not upholding by the article 21 of our constitution, ठीक है। राइट टू लाइफ जो आप कॉन्स्टिट्यूशन में दे रहे हो, उस राइट टू लाइफ को तो आप खतरे में डाल दे रहे हो जब इस तरह से क्या कर रहे हो आप हजार्डियस प्लांट्स को अलाउ कर रहे हो आपकी कंट्री में सेटअप होने के लिए। आगे ना समझ में? तो गवर्नमेंट को इन चीजों पर ध्यान देना होगा कि सेफ्टी लॉज बनाए, इंश्योर करें, और जब ये करेगी तो ऑटोमेटिकली ये चीजें होने लगेगी, ठीक है। राइट टू लाइफ को आप आर्टिकल 21 जो उसको इंश्योर करोगे ही करोगे कहीं ना कहीं। क्लियर है? अब देखो, अब आप बोलोगे बड़ी अच्छी बात लगी सर, सुनने में बड़ा मजा आया, दिल को बहुत सुकून मिला कि हाँ गवर्नमेंट को ऐसा करना चाहिए। लेकिन सवाल तो अभी यही है ना कि what was the government doing when there was there were such a blatant violation of safety standards in UC plant. Union Carbide plant में जब इस तरह से वायलेशन हो रहा था, वायलेशन नहीं बहुत भयंकर वायलेशन हो रहा था, सारे रूल्स लॉज सब कुछ चूल्हे में डाल दिए गए थे उस समय पे, तो उस समय गवर्नमेंट क्या कर रही थी, सवाल ये आता है। उस समय क्या कर रही थी गवर्नमेंट? देखो तो उस समय की सिचुएशन मैं आपको बताता हूं, दो पॉइंट्स में समअप कर देंगे, दोनों पॉइंट समझना। The safety laws were lax in India, ठीक है, बहुत कमजोर थे सेफ्टी लॉज, सॉरी मतलब सेफ्टी लॉज में कमी थी बहुत, ठीक है, कमी थी। Even weak safety laws were not enforced, कमजोर थे, मतलब कमजोर थे और कम थे लॉज, और उसी के साथ साथ में क्या है कि जो सेफ्टी लॉज थे भी, जो कमजोर सेफ्टी लॉज भी थे, वो भी क्या थे, इंप्लीमेंट नहीं हुए। मतलब क्या है कि आपको एक तरह से जैसे देखा जाए तो बजट में बहुत कम पैसा मिला और जो कम पैसा मिला उसका भी आधा हिस्सा गायब हो गया, इस तरह की सिचुएशन हुई यहाँ पे। तो वही देखने को मिल रहा है कि सेफ्टी लॉज थे, कमजोर थे, कम थे, और जो कम थे, कमजोर थे safety laws, even weak safety laws were not enforced, उन्हें भी लागू नहीं किया गया सही मायनों में, सही तरह से। तो ये एक मतलब कह सकते हैं कि चिंता का विषय है कि इस तरह से ये, ये यही तो कमी रही यहाँ पे, यह कमी नहीं रहती तो क्या होता, क्या हादसा हो पाता, बिल्कुल नहीं होता, ठीक है। अब understand with this the case of Bhopal gas tragedy. अब भोपाल गैस ट्रेजेडी के कंटेक्स्ट में देखेंगे कि कैसे सेफ्टी लॉज की कमी थी और जो कम सेफ्टी लॉज थे उनको भी ढंग से इंप्लीमेंट नहीं किया गया, कमजोर सेफ्टी लॉज को भी उन्होंने क्या कर दिया, बोल दिया अब ये भी कमजोर है, इनको क्या करेंगे लगा के, ऐसा सोचा उन्होंने, ठीक है। क्या होता है देखो, तो government officials refuse to recognise the plant as hazardous and allowed it to come up in a populated locality, ठीक है। सबसे पहले गवर्नमेंट ऑफिशियल ने क्या बोल दिया, अरे हजार्डियस थोड़ी ना है, ये तो बहुत अच्छा प्लांट है। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट को पैसे मिल रहे थे, इन्वेस्टमेंट आ रही है वहां पे, तो गवर्नमेंट ने क्या कर दिया कि नहीं नहीं हजार्डियस नहीं है, इनको जहां लगाना है, जहां जमीन सस्ती मिल रही है वहां लगा लेने दो। तो नतीजा क्या हुआ कि एक पॉपुलेटेड लोकेलिटी में, जहां पे अगर मान लो चलो प्लांट कहीं दूर होता खाली बंजर जमीन पे, तो एक ये पॉसिबिलिटी थी कि यार प्लांट तो बाहर है शहर के, अगर गैस लीक होती भी है तो लोग बच जाते, उतना नुकसान नहीं होता, ठीक है। पैसों में जो नुकसान हुआ वो तो हुआ ही हुआ, लेकिन इतना आ, इतने लोगों की जान खतरे में नहीं जाती, ठीक है। लेकिन क्या होता है, क्योंकि लोकेलिटी के पास लगाने का एक एडवांटेज है, देखो आपने जियोग्राफी में पढ़ा है ना कि यहाँ अगर पॉपुलेशन रह रही है और यही इंडस्ट्री लगा दोगे तो क्या होगा कि यहाँ आसानी से लेबर्स मिल जाएंगे आपको, वर्कर्स मिल जाएंगे, ठीक है। अब क्या होता है, तो ये चीज ये कि यहाँ पे कमी रह गई और इस चीज को गवर्नमेंट ने भी रिकॉग्नाइज नहीं किया। गवर्नमेंट ने बोल दिया कि भैया जहां लगा रहे हैं लगाने तो, हमारे देश में तो पैसा आ रहा है, गवर्नमेंट ने यहाँ पे गलती कर दी। फिर क्या है, when some municipal officials in Bhopal objected the position of government, uh, government was that the uh, the state needs the continued investment of Bhopal plant, ठीक है, which provides jobs. ये देखो, मान लो भोपाल के कुछ म्युनिसिपल ऑफिशियल्स ने उस चीज को ऑब्जेक्ट किया कि यार ये खतरनाक हो सकता है, पॉपुलेटेड जगह पे लगा रहे हो, ठीक है, जहां पे पॉपुलेशन रह रही है, एक पॉपुलस लोकेलिटी में अगर आप लगाओगे इस तरह से तो उसके चलते क्या होगा, अगर कल को कोई हादसा होता तो बहुत नुकसान होगा, बहुत बड़ी कॉस्ट चुकाना पड़ सकती है। कुछ समझदार ऑफिशियल्स होंगे, उन्होंने कहा। लेकिन गवर्नमेंट का क्या आर्ग्यूमेंट रहा, ठीक है, स्टेट गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट का आर्ग्यूमेंट ये रहा कि भैया अभी देखो हमें पैसे की जरूरत है, इन्वेस्टमेंट की जरूरत है, ठीक है, we need continued investment of Bhopal plant which provide job, और उससे जॉब भी मिल रही है लोगों को, लोग भी खुश हैं, क्यों तुम चिंता कर रहे हो, जो होगा भविष्य में देखा जाएगा। तो इस तरह से क्या है, मतलब बहुत कैजुअल एटीट्यूड रखा, ठीक है। अब जब बात आती है सेफ्टी स्टैंडर्ड्स की, तो वहां पे क्रॉस चेक करना होता है चीजों को, आपको ऐसे हल्के में नहीं छोड़ना होता है, ठीक है। एक बार नहीं, दो दो बार सेफ्टी स्टैंडर्ड्स में आपको क्या करना होगा, श्योरिटी लेना होगा। लेकिन यहाँ पे आप तो पहली बार में श्योरिटी देने से मना बोल गए, आप क्या बोल रहे हो कि हाँ ठीक है लगाने दो, ठीक है, ये गलती हुई। फिर क्या होता है, government inspectors continue to approve the procedure in plant even when repeated incidents of leak. अब देखो क्या ऊपर से हायरार्की देखोगे कि सारे लोग अलाउ करते आ रहे, बड़े बड़े पॉलिटिशियंस, बड़े बड़े।
सेक्रेटरीज ने अलाउ करा है कि अगर प्लांट लग जाए यहाँ पे तो फिर जो नीचे इंस्पेक्टर्स होने वाले हैं, मतलब जो इंस्पेक्ट करने वाले हैं चीजों को, वो भी ये सोचेंगे भैया सब तो हाँ बोल रहे हैं, अपन भी हाँ बोल दो। तो government inspectors continue to approve the procedures, ठीक है, गवर्नमेंट इंस्पेक्टर्स जितने भी थे they continue to approve the procedure, उन्होंने बोल दिया हाँ हाँ सब ठीक है, कर दे दो, कर दे दो। तो उस तरह से क्या है कि प्लांट में लीक्स के इंस्टेंसेस भी देखने को मिले कि कभी-कभी गैस लीक हुई थी, इंसिडेंट्स देखने को मिले, उसके बावजूद भी क्या उन्होंने बोल दिया अप्रूव कर दिया तो सब बढ़िया है, चलने दो एकदम, ठीक है। अब लेकिन दिक्कत कहां हुई, जब वो सच में एक बड़े लेवल पे प्रॉब्लम क्रिएट कर गया तब दिक्कत हुई है, ठीक है। तो अब क्या होता है, this is contrary to what the role of law making and enforcement agency should be. ये सम अप कर देती लाइन सारी कहानी को, क्या कि ये जो चीज है, इन्होंने ये जो सब कुछ किया है, गवर्नमेंट ने, लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज ने जो भी किया, ठीक है, ये सारा सब कुछ जो था तो वो किस चीज के अगेंस्ट में था, वो उनके जो काम होता है उसके अगेंस्ट में। जैसे एक गार्ड का काम क्या होता है, एक मिनट एक बताओ, कि उसको सुरक्षा करना है, घर में चोरी ना हो, और चोरी हो जाए उसके बाद में दिन भर खड़ा रहे गार्ड, इस तरह से वो किस काम का गार्ड। तो वही चीज हुई है कि गवर्नमेंट को लॉ बनाना था, ठीक है, सारी चीजों को रोक के रखना, मतलब सारी चीजों को संभाल के रखना था कि ऐसा कोई हादसा ना हो, लेकिन गवर्नमेंट ने वही काम नहीं किया तो गवर्नमेंट फिर किस काम की, सोचने वाली बात है, ठीक है। तो ये क्या क्या उन्होंने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से भागे हैं, कुछ ऐसे फैक्टर्स को ध्यान में दिया जिनको सेकेंडरी रखना था, उन्हें उन्होंने प्राइमरी फैक्टर बना दिया, उन्हें सबसे ज्यादा प्रायोरिटी दी, और जिस कारण से क्या हुआ, हमें ये इतना नुकसान उठाना पड़ा था, ठीक है। With, with more industries being set up both by local and foreign businesses in India, there is a great need for stronger laws protecting workers' right and uh, better enforcement of these laws, ठीक है। तो ये कंक्लूजन रहेगा आपका इस टॉपिक का, एनफोर्समेंट ऑफ सेफ्टी लॉज का, कि क्या है। अब देखो इंडस्ट्रियलाइजेशन तो क्या है आज की रियलिटी, इंडस्ट्रीज तो बढ़ती जाएगी, आप रोक नहीं सकते हो। आज चार है तो कल चार सौ होगी, चार हजार होगी, चार लाख होगी, बढ़ेगी इंडस्ट्रीज। लेकिन अब हमें, हमें किस चीज से चौकन्ना होना होगा, with more industries being set up both by local and foreign businesses in India, हमें इस चीज का ध्यान देना होगा कि स्ट्रॉन्ग लॉज बनाए जाएं और लॉज सिर्फ पेपर तक ना सीमित हो, उन लॉज को, उन कानूनों को इंप्लीमेंट किया जाए, ठीक है, भूतल पे धरातल पे उसे लागू किया जाए, ये सबसे ज्यादा जरूरी है। ये सारा सब कुछ हमने पढ़ा एनफोर्समेंट ऑफ सेफ्टी लॉज में। आई होप चीजें यहां तक क्लियर है। अब देखो ये तो हमने एक इन जनरल बात कर ली, अब इन्वायरमेंट के बारे में हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। चीजें यहां तक क्लियर हैं, किसी प्रकार के डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे new laws to protect the environment. क्यों? इसका आंसर आपको पीछे ही मिल जाएगा। अभी तक जितना चैप्टर हम पढ़ के आए हैं तो उसमें मैंने आपको क्या बताया कि इंडस्ट्रीज आती है, बोलो हाँ आई, ठीक है। अब क्या होता है, आने के बाद में वो सेफ्टी नॉर्म्स को इग्नोर कर देती है, ये भी हाँ ठीक। अब क्या होता है, सेफ्टी नॉर्म्स को इग्नोर करती है और उन्हें इग्नोर अगर वो इग्नोर कर रही है तो उन्हें करने दिया जा रहा है। किसके द्वारा? क्योंकि हमारे जो लॉज बने वो गवर्नमेंट ने सही तरह से इंप्लीमेंट नहीं करे, ठीक है। अब जब एक, जैसे बोलते हैं ना कि एक बार जब चीजें सामने आती तो फिर खुलते चले जाती है। अब क्या हुआ, जब भोपाल गैस ट्रेजेडी के बाद में ये इश्यूज निकल के आए कि हमारे लॉज में क्या है, कमी है, तो फिर कंसेंसस डेवलप हुई, फिर पूरी सोसाइटी चिंता दिखाने लगी, नहीं भैया लॉज चाहिए, लॉज चाहिए। तब क्या होते हैं, नए नए लॉज बन के आए for the protection of environment, ठीक है, एनवायरमेंट के प्रोटेक्शन के लिए नए नए लॉज बन के आए। अब आप बोल सकते हो कि नुकसान कहाँ हुआ, लोगों को हुआ, ठीक है। यूनियन कार्बाइड प्लांट के बाद में जब गैस लीक होती है तो कितने सारे लोगों की जाने गई। अब इन्वायरमेंट के लिए लॉ क्यों ला रहे हैं, तो लोग भी तो इन्वायरमेंट का पार्ट है। और दूसरी चीज क्या है कि अभी तक लो, आ, मतलब जैसे लोगों को जो नुकसान हुआ तो उसके लिए तो क्या हुआ कि कंपनसेशन, कंपनसेशन दे देगी कंपनी, ठीक है। यूनियन कार्बाइड ने कंपनसेशन दिया, चाहे कम दिया, लेकिन कंपनसेशन दे दिया, लोगों को पैसे मिले कुछ ना कुछ। लेकिन इन्वायरमेंट को किसने क्या किया ना, तो आप इन्वायरमेंट में जो पोल्यूशन फैला है उसे वापस से रिस्टोर कर सकते हो। क्यों? क्योंकि जैसे यहाँ पे देखा भी तो क्या होता है, यूनियन कार्बाइड प्लांट जो था उसे तो बंद कर दिया गया, लेकिन उसके बाद में जो वेस्ट था वो तो आज तक वहीं पे पड़ा है, ठीक है, वो वेस्ट तो कहीं नहीं गया। अब अगली चीज क्या हुई कि यहाँ पे ये भी समझने वाली बात है कि लोगों को कंपनसेशन देके आपने रिलीफ पहुंचा दिया, लेकिन इन्वायरमेंट में जो पोल्यूशन फैला है उसे आप वापस चाहकर भी सही नहीं कर पाओगे ना। तो इस सेंस में लोगों को समझ में आया कि यार इन्वायरमेंट के लिए लॉज तो लाना पड़ेंगे इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन के लिए, नहीं तो ये इंडस्ट्रीज क्या करेगी, एक दिन आप खूब तो पैसा कमा लेगी लेकिन हमें, हमारे लिए मतलब जीने लायक कुछ नहीं छोड़ेगी, ठीक है। अब देखो क्या है सिचुएशन इन 1984। 1984 में क्या सिचुएशन थी, the environment was treated as free entity and any industries and any industry could pollute the air and water without any restrictions. पहले क्या होता था, 1984 तक के पहले तक जब कोई लॉज नहीं थे, एनवायरमेंट को एक फ्री एंटिटी माना जाता था कि किसकी है, तो बोलते भगवान की है भैया। अब भगवान की है तो क्या, भगवान तो हमें दंड देंगे नहीं दुनिया में जब तक है जब तक तो नहीं देंगे, ऊपर स्वर्ग नरक वाली कहानी अलग है, बाकी जब तक अपन दुनिया में खूब पॉल्यूट कर लो, ठीक है। तो एनवायरमेंट को एक फ्री एंटिटी की तरह कंसीडर किया जाता था और इंडस्ट्रीज जो थी वो खूब पॉल्यूट करती थी, पर free to pollute air water without any restrictions, कोई रोकथाम नहीं थी उनके पास, ठीक है, क्योंकि उन, अब वो अपना पैसा अपनी इंडस्ट्रीज लगा रहे हैं, अपना धुआँ निकाल रहे हैं, तो लोग कौन क्या बोलेगा उन्हें, ठीक है। तो इस तरह से खूब पॉल्यूट हो रही थी। और पॉल्यूट क्यों हो रही थी उसके पीछे का एक कारण ये भी समझ लो, लॉज थे तो वो भी बहुत कम थे, ना के बराबर लॉज थे, और जो थे तो मैंने जैसे बताया कि वीक लॉज होते थे तो उनका तो एनफोर्समेंट ही नहीं होता था। तो लॉज थे भी और लेकिन जो थे वो किसी काम के नहीं थे, no enforcement for these laws. तो इसके चलते हुआ क्या, इसके चलते हुआ ये कि अंधाधुंध पॉल्यूशन हो रहा था, एनवायरमेंट को हार्म किया जा रहा था, क्लियर है। लेकिन इशू सब सामने निकल के कब आता है, the Bhopal disaster brought the issue of environment to the forefront. अब क्या होता है, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि uh, लोगों को तो कंपनसेशन मिल गया, लेकिन एनवायरमेंट को जो नुकसान हुआ वो कैसे आप उसकी भरपाई कैसे करोगे। तो ये एनवायरमेंट का जो मुद्दा है वो फोरफ्रंट में आया, सामने आया कब, भोपाल डिजास्टर के बाद में। भोपाल डिजास्टर के बाद में समस्या निकल के आई सामने कि यार एनवायरमेंट के लिए कुछ तो करना पड़ेगा, ठीक है। तो अब इसका इंपैक्ट ये हुआ, इसका इंपैक्ट हुआ कि धीरे धीरे क्या होने लगा कि लोग अवेयर होने लगे, गवर्नमेंट को भी समझ में आने लगा और लॉज के लिए बात की जाने लगी, बात की जा रही थी और फिर धीरे से लॉज बनाए भी गए। तो the Bhopal gas tragedy ठीक है, आफ्टर मतलब following the Bhopal gas tragedy, मतलब फॉलोइंग गैस, क्या बोलते हैं, भोपाल गैस ट्रेजेडी के बाद में the Indian government introduced new laws on the environment. Environment के ऊपर नए लॉज लेके आई गवर्नमेंट। इन्वायरमेंट के ऊपर कैसे लॉज लेके आई, तो मतलब ऐसे लॉज बनाए जिससे इंडस्ट्रीज को अब एनवायरमेंटल ऑब्लिगेशंस को फुलफिल करना होगा। अब ऐसा नहीं कि आप फ्री एंटिटी मानोगे। गवर्नमेंट ने क्या बोल दिया कि चलो एनवायरमेंट पूरी गवर्नमेंट की है, गवर्नमेंट को नुकसान पहुंचा दोगे तुम, तो गवर्नमेंट ने इस तरह से क्या है तंज खींचते हुए बोला कि अब इंडस्ट्रीज को एनवायरमेंट का भी ध्यान रखना होगा। चलो काम तो अच्छा किया, ठीक है। The, the polluter was to be held accountable for the damage done to the environment, ठीक है। अब क्या होता है, अगर किसी प्रकार का एनवायरमेंट पे डैमेज होता है तो उस डैमेज के लिए कॉलर किसकी पकड़ी जाएगी। पहले ऐसा था कि किसको पकड़ोगे आप, धुएं को पकड़ लो जाओ, लेकिन अब ऐसा है कि जो पॉल्यूट कर रहा है, जिसकी इंडस्ट्रीज से किसी प्रकार का डिस्चार्ज हो रहा है, जिसकी इंडस्ट्री से किसी भी प्रकार से एनवायरमेंट को अगर कोई भी पॉल्यूशन फैल रहा है, तो उस जैसे आप जैसे आप देखोगे ना तो देखो इंडस्ट्रीज क्या करती है, अपना बहुत सारा वेस्ट जो होता है डिस्चार्ज कर देती है रिवर्स वगैरह में, वो गलत है। फिर उसके बाद में आप देखोगे तो एनवायरमेंट में कितना ज्यादा पॉल्यूशन क्रिएट करती है, क्लियर है। तो ये सारी समस्याएं जो थी ना तो अभी तक अनएड्रेस्ड थी, कोई ध्यान नहीं दे रहा था। लेकिन अब गवर्नमेंट ने लॉज बनाया और बोल दिया कि जो पॉल्यूटर है उसे रिस्पॉन्सिबल माना जाएगा और उसको कंपनसेशन पे करना पड़ेगा। तो अगर आप ज्यादा डिस्ट्रक्शन कर रहे हो एनवायरमेंट में तो आपके ऊपर क्या फाइन लगा दी जाएगी। ये बढ़िया काम किया, ठीक है। It could not be destroyed merely for industrial development. अब जब गवर्नमेंट ने यह बोला कि इंडस्ट्रीज क्या है, इंडस्ट्रीज जो पॉल्यूट करेगी उन्हें पॉल्यूटर माना जाएगा और उनके ऊपर फाइन लगेगी, और साथ ही साथ ये भी बोल दिया कि इंडस्ट्रीज को आप प्रायोरिटी मत दो, इंडस्ट्रीज तो अभी आई है 100 साल में, 200 साल, 400 साल पहले आई है, ठीक है, इसके पहले भी तो जीवन जी रहे थे ना, तो प्रायोरिटी आपकी इंडस्ट्रीज नहीं होना चाहिए, प्रायोरिटी क्या होना चाहिए, एनवायरमेंट होना चाहिए। तो it could not be destroyed merely for industrial development, सिर्फ इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के नाम पे आप इस तरह से एनवायरमेंट को पॉल्यूट नहीं कर सकते हो, ये चीज ध्यान रहेगी, ठीक है, और ये इंपॉर्टेंट भी है, ध्यान भी रखना है। It could not be destroyed merely for industrial development, सिर्फ डेवलपमेंट के नाम पे, जैसे हमने देखा था ना ट्राइब्स वगैरह सारी चीजें, मुझे ऐसा लगता है एट्थ Civics में आपने इतने सारे डायमेंशन देखे हैं सोसाइटी के इन जनरल, हिस्ट्री ज्योग्राफी सारी चीजें अच्छी है, लेकिन Civics में भी आपने क्या देखने को मिला है कि कितने डायमेंशंस देखने को मिले कि डेवलपमेंट जो है तो डेवलपमेंट हमेशा एक कॉस्ट लेके आता है, इस बात को समझो। विकास होना है, देश का विकास हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा, लेकिन देश का जब विकास होगा तो उस विकास की एक कॉस्ट लगेगी, ठीक है, एक आपको मूल्य चुकाना पड़ेगा। वो कैसे, तो आप जैसे देख रहे हैं यहाँ पे इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट हो रहा है तो कहीं ना कहीं इन्वायरमेंट हार्म हो रही है, ठीक है, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट हो रहा है तो हम क्या देखते हैं कि कहीं ट्राइब्स को बहुत ज्यादा सफर करना पड़ रहा है। तो इस तरह से डेवलपमेंट की जो कॉस्ट है ना वो कितने लोगों को पे करना पड़ती है, हम उस इंडस्ट्रीज से बने प्रोडक्ट को यूज करते समय कभी नहीं सोचते हैं। लेकिन एक पल के लिए रुका करो जीवन में, सोचा करो ऐसा कि डेवलपमेंट तो हो गया, लेकिन इस इस डेवलपमेंट की कॉस्ट क्या रही है, कितना सेक्रीफाइस किया है लोगों ने, एनवायरमेंट ने। एनवायरमेंट अब कहां बोलेगी बेचारी, जाओ बताओ, वो तो खुद जा नहीं सकती ना कोर्ट में, लेकिन हमें उस चीज की, उस चीज को सेंसिटिवली समझना पड़ेगा, ठीक है। तो अब देखो, कल को आप, आज आप लोग अभी पढ़ रहे हैं स्कूल में एट्थ क्लास में, कल आप देश का भविष्य बनने वाले हो, समझ रहे हो इस बात को, कल आप देश का भविष्य बनने वाले हो। और आप अगर इस अप्रोच को समझ के चलोगे कि यार एनवायरमेंट है तो सब कुछ है। हमने एक टाइम पीरियड रहा जब इंडस्ट्रीज बढ़ना चालू हुई तो हमने उस तरह से इंडस्ट्रीज को बढ़ाया कि हाँ बस ये तो क्या है कि आज के आज में खत्म कर दो सारी चीजें। लेकिन आज कॉस्ट समझ में आ रही है, जिस तरह से पर्यावरण में बदलाव आते हैं, जिस तरह से हम देखते हैं कि कभी भी बारिश हो जाती है, जिस तरह से हम देखते हैं समर्स में टेम्परेचर कितना ज्यादा चले जाता है, अब हम उस, उस चीज को फेस कर रहे हैं, सफर कर रहे हैं ना। और अभी तो क्या है, स्टार्टिंग है, इसके एक्सट्रीम्स तक अगर नहीं जाना है तो आज से ही आपको अपने डायरेक्शन को जो बहुत स्पीड से आगे बढ़ रहे हो ना उस पर जरा पेस लगाओ, सोच के समझ के चीजों को आगे करो, ठीक है। तो ये तो लेक्चर हो गया, वापस टॉपिक पे आते हैं हम। तो आया ना समझ में कि अब सिर्फ इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के नाम पे आप क्या करोगे, डिस्ट्रक्शन नहीं करोगे। फिर क्या है, in Subhash Kumar versus state of Bihar, ये जो केस है, इस केस में एक लैंडमार्क जजमेंट देता है supreme court. In Subhash Kumar versus, देखो आपको केस में क्या हुआ था क्या नहीं हुआ था ये नहीं जानना है, वकालत लड़ने जाओगे क्या, नहीं जाओगे ना। तो अब क्या देखो, in Subhash Kumar versus state of Bihar the Supreme Court held that the right to life is a fundamental right. Supreme Court, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था शायद एट्थ क्लास जब पढ़ना स्टार्ट करी थी आपने, ये राइट टू लाइफ जो है ना, तो तीन शब्द में लिखा है राइट टू लाइफ, लेकिन बहुत ब्रॉड राइट है। कितने कितने आ गए राइट, देखो राइट टू लाइफ में आपने सेफ ड्रिंकिंग वाटर, एनवायरमेंट, ये सारी चीजें पढ़ लिया ना, तो राइट टू लाइफ एक बहुत ब्रॉड राइट है, क्लियर है। तो यहां पे वही बताया गया कि राइट टू लाइफ जो है सुप्रीम कोर्ट क्या बोलती है, फंडामेंटल राइट अंडर आर्टिकल 21, बोलोगे याद हो गया सर ये तो ठीक है। आगे क्या है, of the constitution and it includes the right to enjoyment of pollution free water air, water and air for full enjoyment of life, ठीक है। और लाइफ को अगर फुलेस्ट तक एंजॉय करना है आपको, अपनी राइट टू लाइफ को एंजॉय करना है अगर, तो उसके लिए आपको एक पॉल्यूशन फ्री एनवायरमेंट मिलना चाहिए, इसमें पॉल्यूशन फ्री वाटर हो, जिसमें पॉल्यूशन फ्री एयर हो, क्लियर। ये सारी चीजें आती है laws to protect the environment में, कि किस तरह से नए लॉज की जरूरत पड़ी इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन के लिए। अगर ये लॉज नहीं होते नए लॉज, तो शायद इन्वायरमेंट को हम फॉर ग्रांटेड लेते और और ज्यादा डिस्ट्रक्ट कर देते। लेकिन एक इंसिडेंट के बाद में, एक एक्सीडेंट के बाद में हमें और चीजें समझ में आई। इस भोपाल डिजास्टर ने हमें क्या कर दिया, सचेत कर दिया, चलो ये ठीक हुआ। अब देखो क्या, लेकिन आप जब इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन की बात करते हो ना, तो यहाँ पे भी बहुत ज्यादा डिस्पैरिटी है। जैसे हमने देखा कि पब्लिक फैसिलिटी वाला जो चैप्टर था आपका पिछला चैप्टर, उसमें आपने देखा कि वाटर डिस्ट्रीब्यूशन में किस तरह से डिस्पैरिटी थी, कहीं पे पानी मिल रहा है कहीं पे नहीं मिल रहा है। तो यही इन्वायरमेंट की भी अगर बात की जाए तो जो और या फिर जो कह सकते हैं जो लॉज भी बनाए गए हैं, तो उसका एंजॉयमेंट हर इंसान इक्वली नहीं कर पा रहा है, ठीक है। डिस्पैरिटीज हैं, क्या है क्या नहीं है, सारी चीजें नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। आई होप चीजें यहां तक क्लियर है। किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains.
इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे environment as a public facility. Environment as a public facility, इस चीज को समझिए। पब्लिक फैसिलिटी पे आपने एक पूरा का पूरा चैप्टर पढ़ा है, पूरा का पूरा चैप्टर पढ़ा है, तो अब उसी में एनवायरमेंट भी एक पब्लिक फैसिलिटी का पार्ट है। क्लीन सेफ एनवायरमेंट होना चाहिए, ये गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि गवर्नमेंट इंश्योर करे। करा गवर्नमेंट ने, कैसे किया? तो लॉज बनाए ताकि लोगों को न्याय मिल सके। किस तरह से न्याय ऐसा मिल सके कि वो अपने राइट टू लाइफ को एंजॉय कर पाए एक सेफ एनवायरमेंट में, ठीक है। क्लीन एयर, क्लीन वाटर, ये सारी चीजें मिलेगी तो वो डेफिनेटली क्या कर पाएंगे, इस पब्लिक फैसिलिटी को एंजॉय कर पाएंगे। ये सारा सब कुछ अभी तक हमने पढ़ा है। अब मैं आपको बताने वाला हूं कि एनवायरमेंट को जब आप एक पब्लिक फैसिलिटी की तरह कंसीडर करते हो तो क्या आपके सामने चैलेंजेस आते हैं, कैसे चीजें होती है, ये सारा सब कुछ हम इस वीडियो लेक्चर में पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। फाइन, देखिए क्या है। तो court's order on environmental issue solve one problem. जैसे कोर्ट ने जब क्या किया, ऑर्डर दिए, बोला कि गवर्नमेंट को स्ट्रिक्टली गवर्नमेंट को डंडा लगाया, बोला क्या कि आपको लॉज बनाना चाहिए ताकि एनवायरमेंट को हम प्रोटेक्ट कर सके। गवर्नमेंट ने लॉज बना दी, एक समस्या हल हो गई कि अब इंडस्ट्रीज जो है वो पॉल्यूट लिमिट में लेके करेगी। देखो ऐसा तो नहीं है कि इंडस्ट्रीज ने बिल्कुल ही पॉल्यूशन बंद कर दिया, इतनी अच्छी तो इंडस्ट्रीज हुई नहीं है कभी भी, ठीक है। इंडस्ट्रीज तो पॉल्यूट कर रही है एनवायरमेंट, लेकिन एक लिमिट में पॉल्यूशन हो रहा है, ठीक है। डर है उनके ऊपर भी कि हाँ अगर हम बहुत ज्यादा पॉल्यूट करेंगे तो हमारे पर फाइन लग सकता है, हमारी इंडस्ट्रीज बंद हो सकती है, कुछ भी हो सकता है। क्लियर? एक प्रॉब्लम तो सॉल्व कर दी, लेकिन फिर भी एक प्रॉब्लम रह गई है, ठीक है। But it created another problem. क्या है? But it created another problems में क्या है ये समझो। जैसे कोर्ट ने जब ऑर्डर दिया कि इंडस्ट्रीज जो है, खास करके दिल्ली का जैसे मैं बताता हूं, तो दिल्ली में क्या होता है कि कोर्ट्स ने डायरेक्ट कर दिया इंडस्ट्रीज को कि रेसिडेंशियल एरियाज में जितनी भी इंडस्ट्रीज हैं तो रेसिडेंशियल एरियाज की industry should be closed down और shift out of the city, ठीक। जब भोपाल गैस ट्रेजेडी होती है तो उस समय पे क्या होता है, भोपाल जो डिजास्टर हुआ तो उस डिजास्टर से सीख लेते हुए दिल्ली ने क्या बोल दिया कि जो रेसिडेंशियल एरिया में इंडस्ट्रीज है ना, या तो उन इंडस्ट्रीज को बंद कर दो या फिर उन इंडस्ट्रीज को वहां से उठा के कहीं बाहर लगा दो। चलो ठीक है, तो वहां से इंडस्ट्रीज को उठा उठा के बाहर लगा दिया, मान लो आउटस्कर्ट्स पे लगा दिया, जैसे ये रेसिडेंशियल एरिया है तो बाहर की तरफ यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे इंडस्ट्रीज लगा दी। लेकिन इसने नई प्रॉब्लम कैसे क्रिएट करी? हम तो प्रॉब्लम पढ़ रहे हैं ना कि चलो इंडस्ट्रीज बंद हो गई वहां तक ठीक है, लेकिन बंद होने के बाद में जो इंडस्ट्रीज लगी तो उन्होंने प्रॉब्लम क्रिएट करी। कैसे समझो यहाँ पे, ठीक है। तो because of the closure many workers lost their jobs. सबसे बड़ी समस्या कि इंडस्ट्रीज को क्लोज कर देना समाधान नहीं है, ठीक है। आप इंडस्ट्रीज बंद कर दोगे तो जो काम कर रहे थे लोग वो कहां जाएंगे अभी बताओ। तो ये जो काम कर रहे थे लोग उनके ऊपर एक बहुत बड़ा टेंशन आ गया। Because of the closure many workers lost their job, काफी सारे वर्कर्स ने उनका जॉब खो दी, ठीक। आगे क्या है, अब देखो जो इंडस्ट्रीज रिलोकेट हुई थी, after the relocation also factories were polluting the environment. अब अगर इंडस्ट्रीज आप एक जगह से दूसरी जगह लोकेट कर देते हो तो इंडस्ट्री तो तब भी पॉल्यूट करेगी ना। अरे शेर को जू में रखो या जंगल में रखो, शेर तो हमला ही करेगा हमेशा।
वैसी चीज यहाँ पे हुई है क्या कि इंडस्ट्रीज को आप रिलोकेट कर दोगे लेकिन वो पॉल्यूशन करना बंद थोड़ी ना करेगी। और अगर आप बात कर रहे थे कि रेसिडेंशियल एरियाज जो है तो वहां से हटाना है, तो जब जो लोग थे इंडस्ट्रीज में काम करते थे उनके घर से दूर चले गए इंडस्ट्रीज, तो वो लोग उठ उठ के इंडस्ट्रीज के पास चले जाएंगे। रेसिडेंशियल एरिया कहां बन जाएंगे अब, जहां इंडस्ट्रीज हैं। तो इस तरह से ये जो सोल्यूशन रहा है, ये सोल्यूशन क्या है, एक हद तक हम देखें तो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम जो थी, तो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स को खत्म नहीं करा उन्होंने। प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स को पहले ऐसे आ रही थी प्रॉब्लम, अब ऐसे आने लगी, प्रॉब्लम अभी भी रही है। उसके बाद में क्या होता है, the issue of the safety conditions of workers remained unaddressed. तो यहाँ पे वर्कर्स की जो सेफ्टी कंडीशन का इशू था, भोपाल गैस ट्रेजेडी में एनवायरमेंट पॉल्यूट हुआ वहां तक ठीक, लेकिन उसके बाद में वर्कर्स भी तो बहुत ज्यादा, अ, कह सकते हैं नेगेटिवली इफेक्ट हुए थे ना, तो वर्कर्स के सेफ्टी के ऊपर जो मुद्दा उठना चाहिए था वो क्या रह गया, the issue of safety conditions of worker remained unaddressed, इसे किसी ने ध्यान ही नहीं दिया। तो ये मिक्स्ड, बड़ा मिक्स्ड टाइप का रिजल्ट देखने को मिला, सक्सेस भी फेलियर भी, दोनों चीजें, कि गवर्नमेंट ने लॉस तो बना दिए लेकिन वो लॉस जो है जब प्रैक्टिकली देखा जाए तो उसमें क्या चैलेंजेस मिले। आया समझ में? ठीक है। अब आगे देखो क्या है, the growing concern for the environment among the middle class is often at the expense of the poor. ये तो आपको, अ, एक तरह से ये वाली जो चीज है ना, ये तो आप समझ ही गए होंगे कि हर चीज में पब्लिक फैसिलिटीज में हमने देखा तो जो, अ, कह सकते हैं मिडिल क्लास या फिर अपर मिडिल क्लास के लोग हैं वो तो एंजॉय कर रहे हैं सारी फैसिलिटीज को, लेकिन वहीं, अ, परेशान कौन हो रहा है, आखिर अल्टीमेटली सफर कौन कर रहा है, गरीब। पब्लिक फैसिलिटीज में देखा, अब यहाँ पे हम इन्वायरमेंट में भी देखेंगे कि जो ग्रोइंग कंसर्न थे इन्वायरमेंट के, कि इन्वायरमेंट को बचाना है, इन्वायरमेंट को क्या करना है, ब्यूटी, अ, मतलब ब्यूटिफिकेशन, सिटी ब्यूटिफिकेशन के प्रोग्राम चले कि देखो क्या होता है ना कि आदमी जो दिखता है वो बिकता है। विंडो ड्रेसिंग का कंसेप्ट समझते हो आप? विंडो ड्रेसिंग क्या होती है? आप किसी भी दुकान पे जाओगे तो दुकान में अंदर क्या खाना बना है वो बाद में मायने रखता है, लेकिन बाहर पहले गेट वेट कैसा सजा हुआ है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। तो वहीं पे अब जब इन्वायरमेंट के लिए कंसर्न बढ़ रहे थे कि इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करना है, इन्वायरमेंट को संभालना है, ये करना है, वो करना है, तो लोगों ने क्या कर दिया, लोगों ने एग्जाम्पल जैसे slums are needed to be cleaned as a part of cities beautification drive, ठीक है। इन्वायरमेंट प्रोटेक्ट करने के लिए लोग क्या करेंगे, पेड़ लगाएंगे। पेड़ कहां लगाएंगे, तो फुटपाथ पे लगाएंगे या फिर फुटपाथ के बाजू की जो जगह है जहां पे लोग झुग्गियां बना बना के रह रहे थे, तो उन सभी लोगों को वहां से हटाएंगे। क्यों, क्या बोल देंगे कि सिटी का जो ब्यूटिफिकेशन हो रहा है, हम पेड़ लगा रहे हैं, इन्वायरमेंट बचा रहे हैं। तो अब आप क्या कर रहे हो, इन्वायरमेंट तो बचा दिया तुमने। अ, एक वो रॉकस्टार मूवी में बहुत अच्छा एक वो एक फ्रेज है ना, नेचर के रक्षक मैं भी तो नेचर हूं, तो ये वाली चीज है कि आप इंडिविजुअल्स को तो हटा दे रहे हो वहां से, जो उनका घर था स्लम्स झुग्गियों में जो लोग रह रहे थे, या तो उन्हें प्रॉपर सेटलमेंट दो आप, ठीक है। आप क्या कर रहे हो, सिटी के ब्यूटिफिकेशन ड्राइव को सुंदर करना चाह रहे हो शहर को, लेकिन आप अपने शहर में रहने वाले लोगों के लिए दुख खड़े कर दे रहे हो। तो जैसे क्या होता है कि जो growing concern for the environment among the middle classes is often at the expenses of poor, गरीब को सफर करना पड़ा, क्लियर है। But there is little concern for the safety of workers themselves. अब वर्कर्स के सेफ्टी की जो बात की जा रही है, जो ऊपर भी मैंने बताई, उस पर ध्यान नहीं दे रहे, बाकी, अ, दुनिया भर के जो क्या कह सकते हैं कि कर्मकांड है वो किए जा रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। आगे देखो क्या है, अब इन सारी चीजों के हिसाब से अगर हम देखें तो there is disparity in enjoying the benefits of the government. तो गवर्नमेंट ने जो भी बेनिफिट्स लिए, ठीक है, अगर मान लो इन्वायरमेंट एक इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए अगर एक पब्लिक फैसिलिटी की ड्राइव चलाई है तो वहां पे भी जो बेनिफिट्स मिले हैं वो बेनिफिट्स क्या है, अनइवनली डिस्ट्रीब्यूटेड है। जो अभी तक जितना भी हमें Civics में पढ़ता है सारी चीजों में जैसे जो अनइवननेस देखी थी वही अनइवननेस यहां भी देखने को मिली है। क्या कि disparity in enjoying the benefits of government. अब उसका उसका रिजल्ट क्या होता है, the challenge is to the challenge is to look for solution where everyone can benefit from a clean environment. तो अब हमें ऐसा कुछ सोचना होगा, ऐसा कुछ ध्यान देना होगा कि एक क्लीन एनवायरनमेंट बने जिसमें हर इंसान को क्या मिल सके, फायदा मिल सके। अब आप जो पार्शियल इनिशिएटिव्स ले रहे हो ना, पार्शियल मतलब एक आधा कुछ देख रहे हो आधा नहीं देख रहे हो, उस तरह से जो देख रहे हो चीजों को, तो उसमें क्या हो रहा है कि जो वेल ऑफ सेक्शन के लोग हैं वो तो सारे बेनिफिट्स ले पा रहे हैं, लेकिन जो पुअरर स्ट्रेटा है वो हमेशा क्या हो जा रहा है, पीछे रह जा रहा है, वो हमेशा पिस रहा है। तो उनका अपलिफ्टमेंट बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। The challenge is to look for solution where everyone can benefit from the clean environment. Clear है? What can be done. अब अगर बात की जाती है कि सबको सबको क्लीन एनवायरनमेंट के बेनिफिट्स मिले तो उसके लिए किया क्या जा सकता है, क्या किया जा सकता है ये भी बताएंगे। देखो इन चीजों पर ध्यान देंगे तो शायद हमारी आधी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। Move to cleaner technologies and process process in factories, ठीक है, ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। क्या होता है कि फैक्ट्रीज आप एक जगह से दूसरी जगह रिलोकेट कर दोगे, उससे कोई एडवांटेज नहीं मिलने वाला है। क्यों नहीं मिलेगा एडवांटेज? क्योंकि फैक्ट्रीज तो तब भी थी, अब भी है, पहले वहां पॉल्यूशन कर रही थी, अब यहां पॉल्यूशन कर रही है, बदला क्या? आप क्या करो, जो अंदर मैकेनिज्म है ना, जिस तरह से काम चलता है, आप क्लीनर टेक्नोलॉजीज पे जाओ कि जो पॉल्यूशन कम करे, ठीक है, जो प्रोसेस है उसको और साफ करो कि पॉल्यूशन कम हो, तब शायद कहीं पे बदलाव देखने को मिले। फिर आप आपके छत पे इंडस्ट्री चलाओ ना, किसने रोका है आपको? क्यों? क्योंकि आप पॉल्यूशन नहीं कर रहे हो। अगली चीज क्या है, fine those pollutant, fine those polluted the environment. हाँ sorry, fine those polluted the environment, मैं कंफ्यूज हो गया था। Fine those polluted the environment मतलब क्या है कि अब अगर आपने ये तो चेंजेस लिया है, लेकिन जो पॉल्यूट कर रहा है तो उस पॉल्यूटेंट को पकड़ो ना आप और उसके ऊपर फाइन लगाओ, ठीक है, इससे पॉल्यूशन रुकेगा, ठीक। अगली चीज क्या है, the workers livelihoods are protected and both workers and communities living around the factories enjoy a safe environment. और ये सारी चीजें जब करोगे ना आप, तो उससे होगा क्या कि वर्कर्स की भी लाइवलीहुड बचेगी। इंडस्ट्रीज को यहां से उठा के यहां ले आओगे, ये वर्कर्स बेचारे यहां कैसे पहुंचेंगे, तो उनकी उनकी तो रोजी रोटी खतरे में आ गई। अब इस सेंस में क्या है कि आपको ऐसे सोल्यूशन निकालना पड़ेगा जो प्रैक्टिकली सारे लोगों के बारे में सोचा जाए। आपने सिर्फ एनवायरनमेंट के बारे में सोच के अगर इधर से उधर रिलोकेट कर दी तो इंडस्ट्रीज वहां भी पॉल्यूट कर रही थी, उल्टा वर्कर्स की जॉब भी चले गई। तो आपको ऐसे सॉल्यूशन ढूंढना होंगे कि वर्कर्स लाइवलीहुड्स आर प्रोटेक्टेड, उनका भी बुरा ना हो, उनका भी काम चलता रहे, And both workers and communities living around the factories enjoy a safe environment. अगर आप सेफ टेक्नोलॉजीज पे जाओगे तो फिर आप भली फैक्ट्री के अंदर वो जो चिमनी रहती है उसके अंदर जाके रहने लगोगे तो भी आपको नुकसान नहीं होगा, ठीक है। इस तरह से आपको इन चीजों को क्या करना होगा, एक, एक होलिस्टिक व्यू में सोचना होगा, सारी चीजों को ध्यान रखते हुए सोचना होगा। आई होप चीजें यहां तक क्लियर है। इसी के साथ हमारा जो टॉपिक है environment as a public facility वो कंप्लीट होता है। हमने आ, सारी चीजों को डिस्कस कर लिया है। अब नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में कंक्लूजन पढ़ने वाले हैं। कंक्लूजन में हम चैप्टर को और एक बार समराइज कर लेंगे, सारी चीजें कर लेंगे और जो कुछ पॉइंट्स बताए हैं उसमें वो डिस्कस कर लेंगे। यहां तक किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम फाइनली कंक्लूजन पढ़ने वाले हैं किस चीज का, तो जिस चैप्टर को अभी तक हम पूरी तरह से पढ़ चुके हैं, सारे टॉपिक्स कंप्लीट हो गए हैं। हमारा जो चैप्टर है लॉ एंड पब्लिक फैसिलिटीज, तो इस चैप्टर के सारे टॉपिक हो गए हैं। अब जो लास्ट वीडियो लेक्चर है class 8 Civics का, जी हाँ थ्योरी पार्ट पे ये लास्ट वीडियो लेक्चर भी है क्योंकि लास्ट चैप्टर था, उस चैप्टर का भी लास्ट टॉपिक है कंक्लूजन है, ठीक। तो कंक्लूजन क्या होता है पता है आपको? कंक्लूजन एक तरह से हम चैप्टर को समअप करते हैं। अब हमारा जो चैप्टर था law and social justice, तो हमने लॉ का सिग्निफिकेंस देखा कि कितना जरूरी है लॉ का सिग्निफिकेंस। अगर आपको क्या इंश्योर करना है, जस्टिस इंश्योर करना है सोसाइटी में, अगर जस्टिस इंश्योर करना है कि हाँ सारी चीजें अपने हिसाब से चले, पावरफुल वीक को एक्सप्लॉइट ना करें, और इन सारी चीजों को इंश्योर करने के लिए लॉ की जो सिग्निफिकेंस होती है वो हद से ज्यादा होती है, ठीक। उसी चीज को यहाँ पे समअप करेंगे। पूरा चैप्टर जो पढ़ा था आपको एक तरह से फ्लैशबैक में जाके पूरा चैप्टर आपके सामने आ जाएगा यहाँ पे। क्लियर? देखिए क्या है, लास्ट टॉपिक है आपका लॉज एंड देयर सिग्निफिकेंस। अब आपको पता है कि प्राइवेट कंपनीज और अदर्स जो हैं, जो प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर्स हैं, कंपनीज है, ठीक है, इंडिविजुअल्स हैं, वो लोग क्या चाहते हैं, उनका मोटिव हमेशा रहता है प्रॉफिट मोटिव, ठीक, और गवर्नमेंट का मोटिव क्या होता है, सर्विस मोटिव। अब देखो तो यहां पे क्या देखना है आपको कि जिसका प्रॉफिट मोटिव होगा तो वो अपना प्रॉफिट कमाने के लिए दूसरों को लॉस पहुंचा सकता है, ये तय है। अपना प्रॉफिट कमाना है ना इस कंपनी को, तो अपना प्रॉफिट कमाने के लिए दूसरों को वीक जो है उनको एक्सप्लॉइट कर सकता है या उनको लॉस पहुंचा सकता है। वही चीज यहां पे हुई। तो प्राइवेट कंपनीज एंड अदर्स, ठीक है, तो ये लोग क्या करेंगे, इनका मोटिव जब प्रॉफिट मोटिव होगा तो they may exploit the workers, जरूरी नहीं है। देखो एक चीज ये भी बता दूं मैं आपको, जनरलाइज कभी मत करो चीजों को। जनरलाइज का मतलब क्या होता है कि एक प्राइवेट कंपनी अगर एक्सप्लॉइट कर रही है तो सारी ही प्राइवेट कंपनी एक्सप्लॉइट करी होगी, ये जनरलाइजेशन होता है। जनरलाइजेशन आपको कभी नहीं करना है, आपको इस चीज को ध्यान में रखना है, इस बात को ध्यान में रखना है क्या कि एक्सप्लॉइटेशन जो है वर्कर का वो कुछ कंपनीज कर रही है, ठीक है, सारी कंपनीज नहीं कर रही, कुछ अच्छा भी कर रही है वर्कर्स के लिए, ऐसा नहीं है। क्लियर है? तो अब क्या होता है कि प्राइवेट कंपनीज एंड अदर जो है तो इनका प्रॉफिट मोटिव होता है, and in desire of profit they may exploit the workers, ठीक है, exploitation of worker may be visible. तो इसके चलते क्या होता है, इसके चलते इस, इस सिचुएशन, इस, इस भयानक सिचुएशन से अगर बचना है तो यहां पे कौन इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है, गवर्नमेंट। गवर्नमेंट एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकती है, ठीक है।
In this situation role of government is very important. अब आप बोलोगे कैसे, ठीक है, अब बताओ जरा कि गवर्नमेंट कैसे एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकती है, तो आपको पता है कैसे, यही पूरा सब कुछ हमने चैप्टर में पढ़ा है कि यहाँ पे गवर्नमेंट क्या करेगी, लॉज बनाएगी। अपने लॉज के थ्रू क्या कर सकती है गवर्नमेंट, एक कह सकते हैं चेंजिंग, एक चेंज ला सकती है, एक मेजर चेंज ला सकती है। यहाँ से एक चेंजिंग लाइन ड्रॉ की जा सकती है कि हाँ आपका प्रॉफिट मोटिव है, आप कमाओ प्रॉफिट, लेकिन सही तरीके से कमाओ, किसी को एक्सप्लॉइट नहीं करोगे आप। आया ना समझ में? बिना एक्सप्लॉइटेशन के भी तो पैसा कमाया जा सकता है, जरूरी थोड़ी कि आप एक्सप्लॉइट करके पैसा कमाओगे। क्या हमेशा पैसा गलत रास्तों से ही मिलता है? अच्छे रास्तों से भी मिलता है, अच्छा काम करो, अच्छा पैसा कमाओ। क्लियर? तो यहाँ पे क्या है, in this situation role of government is very important. Government बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकती है, और वो कैसे रोल प्ले कर सकती है, तो बाय मेकिंग लॉज, जो उसके पास पावर है, ठीक है, by making, enforcing, upholding laws. Laws बनाना सबसे बड़ी पावर है गवर्नमेंट के पास कि गवर्नमेंट जो चाहे चीजों को अपने हिसाब से क्या कर सकती है, जस्टिस प्रोवाइड करने के लिए। ऐसा नहीं कि आप रेड शर्ट पहन के जा रहे हो तो गवर्नमेंट बोल देगी भैया एक लॉ बनाओ, जो रेड शर्ट पहन के निकलेगा उसको क्या किया जाए, उसको घर से बाहर नहीं निकलने दिया जाए, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, ये तो इसमें कोई बिना सर पैर की बात हो गई है, तर्क नहीं है। तो गवर्नमेंट अपनी इस पावर का जस्टिस को, सोशल जस्टिस को इंश्योर करने के लिए, न्याय प्रोवाइड करने के लिए क्या कर सकती है, यूज कर सकती है, by making, enforcing and upholding laws. Laws बनाना, उन्हें लागू करना, लागू करने के साथ साथ में उन्हें अपहोल्ड करके भी रखना कि वो सभी के लिए समान रहे और आगे तक चलते रहे। क्लियर है? तो ये बाय मेकिंग अप्रोप्रिएट लॉज। तो अप्रोप्रिएट लॉज में भी वही जो मैंने बताया कि वो न्याय के लिए बनाए लॉज, ये जो पावर है उसका हर कहीं यूज ना करे गवर्नमेंट, एक जस्ट मतलब ऐसी ऐसी जगह पे लॉज को यूज किया जाए जहाँ वो अपने अपने स्टैंड को जस्टिफाई कर सके कि मैंने अगर लॉ बनाया तो इसलिए बनाए। क्लियर है? Along with government people can exert pressure so that the so that both private companies and the government act in the interest of society. ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज हो गई क्या कि गवर्नमेंट लॉ बनाएगी, ठीक है, गवर्नमेंट एक्सप्लॉयटेशन से बचाएगी, वो सब तो ठीक है, और इन सारी चीजों से ऊपर क्या है कि along with government people can exert pressure, ठीक है। जनता जो है, जनता देखो क्या होता है डेमोक्रेसी में, क्या है डेमोक्रेसी में अगर आप देखोगे सबसे ज्यादा पावरफुल नो डाउट गवर्नमेंट होती है, लेकिन गवर्नमेंट को भी पावर कौन देता है, सिटीजन्स। तो अगर सिटीजन्स अवेयर हैं, ठीक है, तो सिटीजन अवेयर सिटीजन्स क्या कर सकते हैं, चेंज ला सकते हैं। तो अलॉन्ग विद गवर्नमेंट, गवर्नमेंट तो करेगा ही अपना काम, along with government people can exert pressure so that both private companies and government, private companies भी क्या रहे, अपने दायरे में रह के काम करे, ईमानदारी से काम करे, और उसी के साथ साथ में क्या है कि जो गवर्नमेंट है तो गवर्नमेंट भी अपने टोस पे रहे, गवर्नमेंट भी अपने टोस पे खड़ी रहे कि हाँ भैया जनता का अगर हम काम नहीं करेंगे तो पाँच साल बाद जनता हमारा काम कर देगी, ठीक है। उन चीजों का क्या करना होगा, ध्यान रखना होगा। Act in interest of the society, और सोसाइटी के इंटरेस्ट में काम किया जाए। क्लियर है? अब सोसाइटी में कौन कौन आ जाएगा, तो सोसाइटी में ये तीन ग्रुप बताए देखो मैंने, मतलब किन चीजों का ध्यान रखना है, एनवायरमेंट का, वर्कर्स राइट और राइट टू लाइफ, इन तीन चीजों का। अब वर्कर्स राइट और इन्वायरमेंट दोनों कहीं ना कहीं राइट टू लाइफ में कवर हो ही जाते हैं, ठीक है। आपको क्या करना है, एक क्लीन सेफ इन्वायरमेंट मिले, आपके जो वर्कर्स जो हैं तो वर्कर्स के राइट्स एक्सप्लॉइट ना हो, ये सारी चीजें रहेगी तो राइट टू लाइफ का जो परव्यू है, जो ब्रॉड राइट है, वो अपने आप सम अप हो जाता है। और इसी के साथ हमारा ये चैप्टर भी सम अप होता है, ठीक है। आई एंजॉयड द जर्नी. पूरा class 8 का Civics हमने कंप्लीट कर लिया है, ये लास्ट वीडियो लेक्चर था। All the best for your exams. ये सारी चीजें कंप्लीट होती है। यहां तक uh, किसी भी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. और चैप्टर होता है कंप्लीट। वेट, कहां पे कंप्लीट होता है? थ्योरी पार्ट पे। इस चैप्टर के एनसीईआरटी सॉल्यूशंस बचे हैं, तो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम एनसीईआरटी सॉल्यूशंस कर लेंगे और चैप्टर पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। बाकी एंजॉय, यहां तक चीजें कंप्लीट हुई है। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.